Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो गाइस चल रही है Navodaya के हॉट्स क्वेश्चन की क्लास। यहाँ पर हम Navodaya के एक से एक बेहतरीन क्वेश्चंस डेवलप, डिस्कस करेंगे जो कि डिफिकल्ट क्वेश्चन हो कहे जा सकते हैं। आइए तो युवराज बैच में स्टार्ट करते हैं आज की क्लास में। सबसे पहला जो क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है क्वेश्चन नंबर 52, ये प्रैक्टिस पेपर जो भी प्रैक्टिस पेपर है 5 का क्वेश्चन नंबर 52 है। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, if one six part of a spectators of football match sit under the shade while 4000 in open, then how many spectator were in all? ठीक है भाई, क्या कह रहा है कि भाई अगर वन सिक्स पार्ट जो है स्पेक्टेटर का फुटबॉल का of a football match sit under the shade, तो मान लीजिए कि टोटल जो स्पेक्टेटर हैं टोटल मान लीजिए कितने हैं, एक्स हैं। ओके, पहले मैं क्वेश्चन आपके सामने पढ़ देता हूं पूरा, फिर आप लोग इसका सोल्यूशन देखिएगा। पहले मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ, पढ़ देता हूँ। If one by six part of the spectator of a football match sit under the shade while 4000 in open, then how many spectator will in all were in all? Option A 4500, B 4400, C 4800 and D 4200। तो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को? मान लीजिए कि यहाँ पर टोटल जो एक्सपेक्टेटर यानी कि दर्शक, एक्सपेक्टेटर स्पेक्टेटर मतलब होता है दर्शक, टोटल दर्शक यहाँ पे कितने हैं, एक्स मान लीजिए। So total there are x spectators. Now it is question is saying that 1 by 6 part of x, 1 by 6 of total. So 1 by 6 of x means x by 6. Okay, x by 6 कहाँ पर बैठते हैं? शेड के अंदर बैठते हैं। ओके, x by 6 कहाँ बैठते हैं? शेड के अंदर। और जो कह रहा है बाकी बचे हुए मीन्स रिमेनिंग, रिमेनिंग जो दर्शक हैं, रिमेनिंग जो हैं वो 4000 है, वो ओपन में बैठते हैं। तो रिमेनिंग आर 4000, ये ओपन में बैठते हैं। ओके, ओपन में बैठते हैं। तो सबसे पहले पता लगाइए कि भाई रिमेनिंग होंगे कितने। तो टोटल एक्स है, उसमें से एक्स बाई सिक्स को माइनस कर दीजिए, तो टोटल आपके पास कितने थे, एक्स। एक्स में से जो दर्शक शेड के अंदर बैठते थे एक्स बाई सिक्स वो माइनस कर दिए, तो कितना आ गया ये एलसीएम इसका 1 ले जी, यहाँ पे 6 आएगा, यहाँ पे हो जाएगा six x minus x that is equal to five x by six. Clear हो गया ये? तो ये x में से x बाई सिक्स माइनस हो गए, मतलब टोटल में से जो लोग शेड के नीचे बैठते थे माइनस हो गए, तो बाकी वाले आ गए। बाकी वाले कितने हो गए, फाइव एक्स बाई सिक्स। बाकी वाले कहाँ पर बैठ रहे हैं, ओपन में बैठ रहे हैं। और कह रहा है ओपन की जो वैल्यू दी गई है 4000 है, मतलब जो फाइव एक्स बाई सिक्स है उसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, बोले क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो आपको x की वैल्यू निकालने की, because x क्या है, टोटल एक्सपेक्टेटर्स है। So x equals to four thousand multiply by six divided by five, तो पाँच से जाएगा ये एट बार, दो ज़ीरो तो यहाँ के बैठी हुई है, टोटल कट गया। Now eight hundred into six, eight six forty eight hundred, मतलब टोटल जो एक्सपेक्टेटर आएँगे इस मैच को देखने के लिए वो फोर्टी एट हंड्रेड लोग आएँगे। बोलिए क्लियर हो गया क्वेश्चन? क्लियर हो गया एकदम, बहुत ही सिंपल सवाल था। हमने टोटल x मान लिया, x में से x by six जो हैं वो बैठे हुए हैं किसके अंदर, शेड के अंदर। कितने बैठे हुए हैं, शेड के अंदर। बाकी जो बच गए वो बच गए x minus x by six, that is equal to five x by six. वो बैठे हुए हैं किसके अंदर, ओपन में। और ओपन में जो दर्शक बैठे हुए हैं उसने ऑलरेडी कह रखा था कि ये फोर थाउजेंड है, तो अल्टीमेटली मतलब इसकी वैल्यू ही कितनी हो गई, फोर थाउजेंड। इससे आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी। बोलिए क्लियर है कि नहीं है? डन, एनी प्रॉब्लम? चलिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
Fifty
guys next question की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास में 56। क्वेश्चन नंबर 56 में पहले रीड कर देता हूं, फिर आपको देखिएगा। How many rectangular plots of dimensions 40 metre by 60 metre can be made from a rectangular field of dimension 120 metre by 160 metre. बहुत ही सिंपल सवाल है बच्चों। आपके पास यहाँ पर क्या दे रखा है, एक बड़ा रेक्टेंगुलर प्लॉट दे रखा है। ये देख लीजिए, ये बड़ा रेक्टेंगुलर प्लॉट है। इस रेक्टेंगुलर प्लॉट का जो बड़ा डायमेंशन दिया गया है, the dimension is 120 metre by 160 metre. तो किसी को भी लेंथ ले लो, किसी को भी ब्रेड्थ ले लो, तो 120 मीटर इसका वैसे, वैसे हमेशा रूल ये रहता है कि 120 बाई 160 बोला गया है, तो पहला वाला लेंथ होता है, दूसरा वाला ब्रेड्थ होता है। बट अब मैंने ऐसा बना दिया है तो इसलिए वेल नो इशू। आप तो एक काम करिए, इसको 120 बाई 160 ले लो, चलो ऐसे ही ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। इसको 120 ले लिया, इसको क्या ले लिया, 160 ले लिया है।
one sixty
ओके ठीक है, तो 120 बाई 160, 160 बाई 120 कोई फर्क नहीं पड़ता। लेंथ और एक ही लेंथ है तो एक ब्रेड्थ है। ओके, तो ये भी 160 होगा और ये भी कितना होगा 120। और याद रखिएगा ये मीटर में है, ये भी मीटर में है, तो this is in metre, this is in metre. ये क्या है, रेक्टेंगुलर प्लॉट है। अब हम निकालते हैं एरिया। डायमेंशन का मतलब लेंथ एंड ब्रेड्थ। अब हम निकालते हैं इसका area. So we are going to calculate the area. Area equals to होता है बच्चों रेक्टेंगल का length into breadth. So 160 metre multiplied by 120 metre. Okay, so दो जीरो आ गए यहाँ पे, एंड 12 इंटू 16, तो 12 सिक्स सेवेंटी एट, सॉरी दो जीरो, ओके, ट्वेल्व सिक्स सेवेंटी टू, टू आ गया, एंड ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, एंड ट्वेल्व प्लस सेवन, ट्वेल्व प्लस सेवन, ठीक है ना, ट्वेल्व प्लस सेवन कितना हो जाएगा भाई साहब, nineteen, twelve plus seven nineteen. So one nineteen hundred two, nineteen thousand two hundred metre square, ये इस प्लॉट का एरिया आ गया बच्चों।
ये इस प्लॉट का एरिया आ चुका है 19,200 मीटर स्क्वायर। अब क्या क्वेश्चन कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है how many rectangular plot of dimension 40 metre by 60 metre can be made. कह रहा है इसके अंदर 40 और 60 के प्लॉट काटने हैं आपको। ये देखो ऐसे ऐसे, ये ऐसे कुछ प्लॉट्स कटने हैं इसके अंदर, ठीक है ना। तो इसकी लेंथ कितनी है? इसकी लेंथ है 40 और 60, तो ये 40 मान लीजिए और इसको कितना मान लीजिए 60। इतने लेंथ के कितने प्लॉट? तो पहले तो मैं इसका एरिया निकाल लेता हूँ कि भाई इस छोटे वाले का एरिया क्या है। तो area equal to length into breadth means 40 metre into 60 metre.
Two forty
तो एक और कितना हो गया भाई, 2400 हो गया, four six twenty four, two four double zero metre square. Clear हो गया। अब आपको कहना ऐसे कितने बनेंगे, तो बहुत ही सिंपल लॉजिक है। इस टोटल में आप इस छोटे वाले को क्या कर दो, डिवाइड कर दो, तो आंसर आ जाएगा। तो नंबर को एन बोलते हैं, नंबर ऑफ प्लॉट्स जो बनेंगे इक्वल टू बड़ा वाला एरिया, बड़ा वाला एरिया 19,200 डिवाइडेड बाई 2400। क्लियर ना जी? 19,200 डिवाइड बाई 2400, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, बच क्या गया आपके पास में number of plots equals to 192 divided by 24। I think 8 बार जाना चाहिए है। So correct answer equals to 8 option में है क्या? यदि है तो यही आंसर है, बिल्कुल सही ऑप्शन में एन इक्वल्स टू 8 है भी। So answer correct, number of plot equal to कितना, 8, ठीक है ना। तो जब भी आपको नंबर ऑफ चीज कुछ फाइंड करनी हो तो बड़े वॉल्यूम में से छोटा वॉल्यूम माइनस डिवाइड कर दीजिए, यानी कि वॉल्यूम वाली प्रॉब्लम हो तो V big upon V small, V big upon V small. अगर एरिया वाली प्रॉब्लम हो तो area big upon area small. अगर लेंथ वाली प्रॉब्लम हो तो length big upon length small. बोलिए आ गया समझ में ना? बड़े लेंथ में से छोटा लेंथ डिवाइड कर दो, सच लाइक this guy, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, question number 59। Next question is question number 59। Guys question number 59 क्या कह रहा है, पहले मैं उसको पढ़ देता हूँ। If a length of a lake is 40 meter and breadth is 10 meter, lake contains 1200 cubic meter water, then the depth of the lake. भाई बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, देखो क्या सीन है क्वेश्चन का। ये आपके पास है लेंथ की, लेक की लेंथ दिख रही है और ये आपको लेंथ, लेक की ब्रेड्थ दिख रही है और लेक कुछ गहरा है, ये मैं ऐसे गहरा बना देता हूँ, ये देखिए एक रेक्टेंगुलर लेक है, ओके। सो ये क्या हो गई, ये हो गई length. So length is represented by L. ये क्या हो गई ब्रेड्थ यानी कि चौड़ाई, breadth is represented by B, और ये इसकी गहराई है, तो गहराई को आप एच मान सकते हो। कितना मान सकते हो, H, okay.
H
उसी को हाइट बोलते हैं, बट नीचे की बात है तो उसी को गहराई बोल देंगे। वेल, गहराई को इंग्लिश में डेप्थ बोला जाता है, मगर बच्चे लोग अब एच समझते हैं, अच्छा लगता है, तो चलो यार एच ही सही, बोल बोल, ठीक है ना भाई साहब, ओके। आइए आगे बात करते हैं। क्या कह रखा भाई साहब क्वेश्चन में? क्वेश्चन में कह रखा है कि एक आपके पास में लेक है जिसकी लेंथ दी गई है आपको 40 मीटर। तो ये जो लेंथ आपको दे रखी है इस लेक की, कितनी दे रखी है, 40 मीटर।
forty metre
okay, बहुत बढ़िया, 40 मीटर लेंथ है। और ब्रेड्थ इसकी दे रखी है 10 मीटर। कितनी दे रखी ब्रेड्थ?
ten metre.
टेन मीटर। ओके, और इसके अंदर जो पानी है वो आपको दे रखा है 1200 क्यूबिक मीटर। इसके अंदर जो पानी भरा हुआ है वो दे रखा है 1200 cubic metre.
Cubic metre.
Okay, so जो वाटर है, इसके अंदर जो वाटर भरा हुआ है, water is equals to 1200 cubic metre, cubic metre.
Twelve hundred cube
अब सबसे पहले क्यूबिक मीटर को लिखोगे तो ऐसे लिखो 1200 क्यूबिक मीटर को लिख लो मीटर क्यूबिक, दोनों एक ही चीज होती है, चाहे क्यूबिक मीटर लिखो चाहे मीटर क्यूबिक लिखो। समझ में आ गया? अब समझो कि ये है क्या 12, भाई पानी कहाँ भरा होता है? पानी लेंथ में भरा होता है कि एरिया में भरा होता है कि वॉल्यूम में भरा होता है? बताइए।
volume
बिल्कुल सही, पानी वॉल्यूम में भरा होता है। मतलब ये जो पानी का वॉल्यूम दिया गया है, ये पानी जो भरा है इसका क्या दिया गया है?
volume
volume. तो एक्चुअली ये वॉल्यूम ऑफ द वाटर है। क्या है ये? वॉल्यूम ऑफ द वाटर है कि नहीं है? Volume of the water. अब डायग्राम पे आइए। अगर डायग्राम से मैं इस लेक के वॉल्यूम की बात करूं, वॉल्यूम ऑफ द लेक बोला जाए इसको, जितना पानी भरा है इसके अंदर, तो वॉल्यूम भरा हुआ है इस पानी का, है ना। तो अगर मैं इसके अंदर भर लेक है, तो यदि मैं इस लेक के वॉल्यूम की बात करूं कि इस लेक का वॉल्यूम कितना होगा, तो लेक का वॉल्यूम होगा length into breadth into height, जिसमें लेंथ आपको दी गई है 40 मीटर, ब्रेड्थ आपको दी गई है कितनी 10 मीटर, और हाइट आपको दी नहीं गई है, आपने इसको एच मान रखा है।
breadth into forty
और ये हाँ एक्स भी मान सकते हैं, एच भी मान सकते हैं, ज़्यादा लोग एच मानते हैं तो हमने भी एच मान लिया है।
H नहीं मान सकते।
इक्वल्स टू ये जो लेक का वॉल्यूम है 1200 के इक्वल दिया गया है, 1200 मीटर क्यूबिक।
Twelve hundred metre cubic cubic
ओके, तो चलिए मैं इसको सॉल्व करता हूं। तो h equals to 1200 metre cubic को मैं metre into metre into metre लिख लेता हूं और divided by 40 metre multiply by 10 metre, क्योंकि देखिए h को रोक लिया है तो ये दोनों नीचे आ जाएंगे डिवीजन में, मीटर से मीटर कैंसिल, इससे मीटर कैंसिल, 40 से कितने बार, 30 बार, क्योंकि 0 से 0 गया एंड 43 ज़ा है ना, 43 ज़ा 12, 43 ज़ा 12, तो एक जीरो बच गया, तो 40 से हुई कितने बार, 30 बार।
ten cancel thirty twelve
ओके, और क्या बच गया, और क्या बच गया, हम्म, और 0 से एक जीरो भी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, हो गया, क्लियर हो गया नहीं हुआ?
answer three.
Okay, so answer h equals to 3 metre. तो जो डेप्थ होगी, जो गहराई होगी, वो कितने मीटर होगी, 3 मीटर। चेक करिए ऑप्शन में है क्या, बिल्कुल है यहाँ पे, option number C is the correct answer, 3 metre. जो तो डेप्थ होगी इसकी कितनी होगी, 3 मीटर होगी। ओके डन।
हम इसको ऐसे भी तो कर सकते थे।
कैसे, अच्छा इसको कैंसिल करना, हाँ
नहीं forty into ten four hundred
बिल्कुल सही बात है, 1200 मीटर क्यूबिक। ओके, और 40 इंटू टेन यानी कि कितना हो जाता, 400 मीटर स्क्वायर।
four hundred
तो 2 मीटर से 2 मीटर कैंसिल हो जाते, एक बच जाता, और 43 ज़ा 1200, क्लियर है। तो आंसर कितना आ जाता, height equals to 3 metre.
three metre.
Okay, so ये आंसर बन गया, डन है, आपको बन जाएगा ना।
ओके गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है हमारे पास, क्वेश्चन नंबर 43। आइए मैं क्वेश्चन नंबर 43 आपको दिखाता हूँ क्या कहता है। क्वेश्चन कह रहा है what should come in the place of both the question marks in the following question. Question दिया है 32 upon question mark equals to question mark upon, भाई इनका कहना है कि इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा।
Question mark upon six forty eight. क्या?
ये 648 है बच्चों। तो भैया जब क्वेश्चन मार्क पता नहीं तो उसकी जगह एक्स मान लो आप, तो 32 upon x equal to x upon 648।
Eight
Okay चलिए करते हैं इसको सॉल्व। तो x को ऊपर भेजिए क्योंकि नीचे x आएगा तो आपको दिक्कत होने वाली है। ओके, x को आप ऊपर भेजिए तो यहाँ पे 32 मल्टीप्लाई बाई 648 और इधर पे x into x, ठीक है ना।
six forty eight equals to x into x.
तो x into x, x into x, x square हो जाएगा और ये बन जाएगा 32 मल्टीप्लाई बाई 648।
X square नहीं हो पाएगा।
अब आप इसको पलट करके लिख लीजिए जो आपके लिए अच्छा रहेगा। तो x square equals to 32 into 648।
Six forty eight
अब रुकिए आराम से। अब ये देखिए यहाँ से स्क्वायर हटता है तो स्क्वायर हटने पर सामने वाले में क्या आता है, स्क्वायर रूट लगता है, 32 इंटू 648।
square root लगता है।
अब थोड़ा आराम कीजिए, यहाँ पर जल्दबाजी करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। क्या 32 को आप 16 इंटू 2 लिख सकते हैं?
हम्म।
बिल्कुल लिख सकते हैं। अब आप कहेंगे सर 16 इंटू 2 ही क्यों लिखा आपने इसको, 32 को आप इसको 8 मल्टीप्लाई बाई 4 भी तो लिख सकते थे, 8 4 जब भी तो 32 होता है। तो मैंने इसलिए 16 इंटू 2 लिखा है क्योंकि 16 का रूट बाहर क्या आ जाएगा, 4। क्या आ जाएगा बाहर, 4।
चार।
16 का रूट कितना होता है, 4 होता है ना, तो इसलिए मेरा फायदा है, इसलिए मैंने इसको 16 इंटू 2 की फॉर्म में लिखा। अब 648 को देखिए कैसे लिख पाएंगे आप, तो 648
Three twenty four into two.
बिल्कुल सही, तो 648 को इसने बताया कि इसको लिख सकते हो 2 into three twenty four.
Three twenty four.
Yes, अब देखो मजा आने वाला है। 16 रूट के बाहर आएगा, क्या बनेगा 16 का रूट 4, ये इन दोनों की जोड़ी बन गई जब 2 बाहर आएगा, और 324 किसका रूट होता है, 18 का।
Four. Two two into eighteen का।
ओके, तो बस सब कुछ आ चुका है, ये हो चुका है 8, ये हो चुका है 18, 18 8 जा 144।
One forty four into two.
Okay, तो 18 8 जा कितना, अरे भाई कहाँ 288, 2 कहाँ बचा, फोर, फोर टू जा एट हो गया, 18 8 जा 144, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 144 ही होगा।
Two eighty eight. Two. अरे हाँ।
क्लियर हो गया, सही।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी।
तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आते हैं, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं बच्चों को टफ लगते हैं, बहुत ही सिंपल है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 में पढ़ देता हूं पहले। The average age of a man and his son is 48 year, the ratio of their ages is 11 ratio 5 respectively. What will be the ratio of their age after 6 year? 6 साल के बाद इनकी एज का रेशियो क्या होगा? चलिए मैं इसको सॉल्व करता हूं 47 क्वेश्चन को। क्वेश्चन की पहली लाइन है the average age of a man and his son is 48 year. तो भैया मैं मैन की एज मान लेता हूं एक्स और उसके सन की एज मान लेता हूँ मैं कितनी? Y। दोनों की एज मैंने मान ली। अब क्वेश्चन का कहना है, पहली लाइन है कि the average age of son man and his son is 48 okay तो average age x plus y दोनों की एज का एवरेज मतलब divide by two equals to आपको दे रखा है कितना?
Two.
48 ठीक है।
Forty eight.
तो एलसीएम ले सॉरी एलसीएम नहीं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए। So x plus y equals to 48 into two so x plus y equals to हो गया 96 कितना हो गया 96 इसको इक्वेशन नंबर वन बना करके जेब में डाल लीजिए सेफ़ रख लीजिए।
Y equals to forty eight into two. हाँ सिक्स।
आगे क्या कह रहा है? The ratio of their age is 11 ratio five उनकी एज का रेशियो तो x ratio y equal to 11 ratio five अब इतना तो आप खुद ध्यान लगाइएगा कि ज़्यादा पापा एक्स है इसलिए एक्स की तरफ़ बड़ा रेशियो जाएगा और वाई की तरफ़ छोटा हिस्सा जाएगा।
Y.
ये नहीं कि उसने 11 रेशियो फाइव बोला है, आपने उल्टा कर दिया। ऊपर पाँच दे दिया, नीचे इलेवन दे दिया तो उल्टा हो जाएगा, पापा छोटे हो जाएँगे, बेटा बड़ा हो जाएगा।
हाँ
इतनी आपको समझदारी रखनी है। तो x upon y equal to eleven ratio five. तो मैंने बताया था कि x और y eleven ratio five, इसका मतलब ये नहीं कि पापा ग्यारह साल के, बेटा पाँच साल का, ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि 11 साल के पापा हो, बस पाँच साल का बेटा हो।
five.
इसका मतलब ये सिंपलेस्ट रेशियो है, कट कुटा के जो आता है कैंसिल होकर के। तो आपको क्या करना पड़ता है, इसमें के लगा देना पड़ता है। क्या लगा देना पड़ता है?
K.
के। तो ये इसको मान लो 11 के और इसको मान लो कितना? 5 के, क्योंकि अल्टीमेटली के से के क्या हो जाएगा? कैंसिल हो जाएगा, है ना।
Cancel.
तो x आपने मान लिया 11 के और y आपने क्या मान लिया?
Five K.
5 के, ठीक है ना। चलिए, आपने x मान लिया 11 के और y आपने मान लिया 5 के।
Five K.
अब आइए, तो x यहाँ पे बन गया है 11 के और y आपके पास कितना बन चुका है?
Five K.
5 के। आपसे क्या कहा जा रहा है, अब इसमें देखिए दे रखा है कि x plus y equal to ninety six, इसका यूज करेंगे हम लोग। X की वैल्यू है 11 के और y की वैल्यू कितनी है? 5 के equals to ninety six.
Five K. Six.
Eleven plus five कितना होता है? 16 k equal to ninety six.
Sixteen.
K ninety six, k equals to nine by sixteen, sixteen six ज़ा ninety six.
Equals to ninety six upon sixteen. Six ninety six.
सो के की वैल्यू कितनी आ चुकी है बच्चों?
Six.
सिक्स आ चुकी है। के की वैल्यू कितनी आ चुकी है?
Six.
सिक्स आ चुकी है। ओके, यहाँ पर k की वैल्यू सिक्स आ चुकी है। K की वैल्यू रिप्लेस कर दीजिए, x और y आ जाएगा। तो x इक्वल्स टू है इलेवन के, मतलब इलेवन इंटू सिक्स, मतलब सिक्सटी सिक्स ईयर्स के पापा हैं, और y equals to five k means five into six, यानी कि थर्टी ईयर्स के, थर्टी ईयर्स का बेटा है।
Eleven into six sixty six. Y equals to six six equals to thirty three. Thirty years.
ओके, ये x आ गया है, y आ गया, बट अभी क्वेश्चन सॉल्व नहीं हुआ। क्वेश्चन का कहना क्या है? क्वेश्चन का कहना है कि रेशियो मांग रहा है छः साल बाद, छः साल बाद।
Ratio बाद
तो भैया अगर आज पापा की एज x है तो छः साल बाद पापा की एज कितनी होगी? x plus six.
X six.
और आज अगर बेटी की एज y है तो छः साल बाद बेटी की एज कितनी होगी?
Y plus X.
y plus six होगी।
हाँ।
ये एज हमको चाहिए है। तो आ चुका है हमारे पास x की वैल्यू कितनी आई है? x की वैल्यू आई है सिक्सटी सिक्स एक्स की वैल्यू 66 थी तो 66 प्लस सिक्स ये हो गया ऊपर, और नीचे y की वैल्यू कितनी थी?
Sixty Sixty six
30 30 प्लस सिक्स तो ऊपर हो गया 72 और नीचे हो गया 36 ये देखिए ये आ चुका है।
thirty plus six thirty six two
36 से कैंसिल कर दिए 36 टू जा 72 और 36 से जा वन तो आंसर हो गया टू रेशियो ये वन।
upon one three ratio one
ये बहुत बड़ा क्वेश्चन था, देखिए ये तो मतलब खतरनाक ही क्वेश्चन था। छः छः साल बाद इसने पापा और बेटी की एज पूछी थी, ठीक है ना जी। तो ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन चला गया, इसको मतलब कोई जल्दबाजी मत करिएगा ऐसे क्वेश्चंस। अगर आप Navodaya में इनसे पंगा ले रहे हैं इस एग्जाम से, मतलब आप बहुत बड़े बुद्धू हैं, आप बहुत बेवकूफ़ हैं, ऐसे क्वेश्चन से बिल्कुल पंगा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपका वक्त बर्बाद करने के लिए दिया गया है। ये क्वेश्चन आपको अपनी बहादुरी साबित नहीं करना है इस क्वेश्चन में उलझ करके, आप इसको बिल्कुल छोड़ दीजिए। ये तो उन बच्चों के लिए है जो अपना पेपर बहुत आधे घंटे पहले कर लेते हैं और लास्ट में आकर के फिर इससे निपट सकते हैं। बट यदि आपने शुरुआत में ही ऐसे क्वेश्चन से पंगा ले लिया, मतलब आप बहुत बुरे फंसने वाले हैं, ठीक है ना। आप एक गेंद को खेलने के लिए अपने कई ओवर बिगाड़ने जा रहे हैं, इसलिए बिल्कुल भी इसको हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है।
नहीं
जैसे बल्लेबाज गेंद को लीव कर देता है, वैसे आपको इस गेंद को लीव कर देना है बल्ला उठा करके। क्लियर है ना? हम्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है 53।
टाइम
53 जो क्वेश्चन है टाइम एंड वर्क का है, और टाइम एंड वर्क को देखते ही बच्चों की सांस फूल जाती है कि इसमें क्या होगा। चलिए ओके, क्वेश्चन कह रहा है 16 person complete a job in 14 days. तो यहाँ पर मैन है, ओके, और यहाँ पे डेज है, मैन है और क्या है, डेज है।
और डे
अब आपको पता होगा कि अगर मैन बढ़ते हैं तो डेज क्या होते हैं, कम होते हैं, मतलब inverse relationship है।
कम inversely
क्लियर हो गया ना, कैसे रिलेशनशिप है, इनवर्स।
inverse
हम्म, तो मैन वर्सेस डेज चल रहा है, तो man one upon man two equal to days two upon days, ये वाला फंडा लगेगा।
man one upon man two day two upon day one
आगे पढ़ता हूँ, 16 person complete a job in 14 days. Okay, 16 person complete a job in, मतलब पर्सन है 16 तो डेज कितने लगते हैं, 14।
fourteen days
How many days will 8 person take to complete the job? कह रहा अगर 8 पर्सन हो जाएँ तो कितने डेज लगेंगे, कितने डेज लगेंगे। अपन ने कितना मान लिया, एक्स, कितना मान लिया, x.
X
अब आइए सॉल्व करते हैं। तो मैन वन कितने थे, 16, मैन टू कितने हो गए, 8, इक्वल टू डे वन बताइए कहाँ आएगा, ऊपर की नीचे, नीचे आएगा।
eight नीचे आएगा
तो मैन वन के सामने डे वन है, डे वन है 14 और यहाँ पर कितना हो गया, x.
X
चलिए सॉल्व कर देता हूँ। तो x की वैल्यू निकालनी है तो x को रोक लीजिए, 16 multiply by 14 divide by 8, 8 से कितने बार, 2 बार, और 2 4 जा 28, तो आंसर to fourteen जा 28, not four जा, टू फोर्टीन जा 28, so answer x equal to 28 days.
X X sixteen multiply by fourteen upon eight two bar two four twenty eight
तो आंसर x equal to कितने डेज लगेंगे, 28 days लगेंगे।
twenty eight
भाई ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन तो एक पढ़ने वाले बच्चे को पूछना मतलब हा हा हा, ऐसा क्वेश्चन आपको नहीं पूछना चाहिए। एनीवे डाउट तो डाउट होता है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 50 और 54 देखते हैं क्या धमाका मचाने आ रहा है गाइस हमारी जिंदगी में। क्वेश्चन नंबर 54 देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है the ratio between length and breadth of a rectangle is five ratio three. मतलब रेक्टेंगल का क्वेश्चन है। ओके ठीक है, अच्छी बात है। The ratio between length and breadth of rectangle plot is five ratio three respectively and its perimeter is 48 metre. What will be area. Okay चलिए, तो देखिए रेशियो दिया गया है तो मैं लेंथ को मान लेता हूं x और ब्रेड्थ को मान लेता हूं कितना, y। Breadth को कितना मान लिया मैंने, y।
Y
तो मैंने यहाँ लिख लिया कि लेंथ इक्वल टू मैंने मान ली x और ब्रेड्थ इक्वल टू कितनी मान ली है, y।
Y
बहुत बढ़िया, अगर ये x है तो ये भी x होगी और ये y है तो ये भी y होगी।
Y
अब क्या कह रहा है आगे, आगे कह रहा है कि इनकी जो रेशियो है, लेंथ का रेशियो है ब्रेड्थ के साथ फाइव रेशियो थ्री है। मतलब क्वेश्चन ने कह रखा है कि x और y का रेशियो कितना है, 5।
five upon three
इसका मतलब ये नहीं कि x 5 metre है और y 3 metre है, मैंने आपको बार बार बताया है, चुपके से इसके साथ k k लगा दीजिए।
हाँ जी
मतलब x की वैल्यू हो गई फाइव के और y की वैल्यू हो गई थ्री के।
five K three K
बिल्कुल सही, अब बिल्कुल सही चलेगा क्वेश्चन। आगे क्या कह रहा है, इनकी पेरीमीटर 48 मीटर है इस प्लॉट की। तो भैया पेरीमीटर का फॉर्मूला लगाइए। तो रेक्टेंगल की जो पेरीमीटर होती है वो होती है two times length plus breadth.
two times length plus breadth time length five K
So I can say two time length आपकी दे रखी है कितनी, five, five K. So I can write here five K और ब्रेड्थ है आपकी कितनी, three के।
three K five three sixteen
सो ये बन गया two times of eight K, sixteen K बन गई है पेरीमीटर। क्या बन गई, सिक्सटीन के पेरीमीटर। और perimeter की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है इन लोगों ने, देखो 48 मीटर।
perimeter
कितने metre, 48 metre.
forty eight
Yes और नो, perimeter आपको 48 मीटर दे रखा है।
yes
तो answer k equals to 48 upon sixteen, यानी कि three forty eight metre upon sixteen, sixteen three ज़ा फोर्टी एट यानी कि 3।
forty eight upon sixteen four
आंसर कितना आ गया, 3।
three
के कांस्टेंट होता है, के की वैल्यू आ गई 3, के की वैल्यू आ गई 3।
three
अब आपको क्या कह रहा है क्वेश्चन में, वो एरिया पूछा गया। क्या पूछा गया है, तो सबसे पहले आप लेंथ ब्रेड्थ फाइंड करो।
area
तो लेंथ कितनी थी, फाइव के। लेंथ कितनी थी, five के।
five K five into three equals to fifteen
तो फाइव इंटू थ्री बिल्कुल सही, के आ चुका है, five into three equal to fifteen metre.
length equals to fifteen fifteen metre और breadth three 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 K three into three equals to nine
कितने मीटर, 15 metre. और दूसरा breadth, breadth three कितनी, थ्री के, three के यानी कि थ्री के, बिल्कुल सही, three K means three into three, this is equals to nine metre.
equals to nine metre fifteen into nine
ये आ चुका है। अब एरिया पूछा गया है, so area equal to length into breadth equals to fifteen into nine and fifteen one thirty five metre square, क्योंकि इसमें भी इसमें मीटर है, इसके पास भी मीटर है, so answer equals to one thirty five metre square.
fifteen into nine one thirty five square
Done guys.
So correct answer equals to 135 metre square. चलिए next question is question number 56।
Fifty six
Okay, अगला क्वेश्चन 56 मैं देख रहा हूं बच्चों आप लोगों से एवरेज के क्वेश्चन बनते नहीं है यार, एवरेज इतना वीक क्यों आप लोगों का? एवरेज जब भी आता है आप लोग मतलब परेशान हो जाते हो। आइए देखते हैं क्या क्वेश्चन है। The average of 7 consecutive number is 20, the largest of these number is. सात लगातार नंबर, सात लगातार नंबर का जो एवरेज है वो 20 है। चलिए तो इसमें से कह रहा है कि सबसे बड़ा नंबर कौन सा होगा? भैया देखो, अगर सात लगातार मतलब पहला नंबर अगर x है तो अगला नंबर होगा x plus one, फिर अगला नंबर होगा x plus two, ठीक है ना।
plus one
इस तरीके से जो सातवां नंबर आएगा वो होगा x plus six.
X plus six.
बोलिए ये सुनो, आप चाहें तो देख सकते हैं भाई, पहले में x है ना, दूसरे में वन जुड़ा है, क्यों आपको लग रहा है कि x plus seven आएगा?
X plus six क्यों आएगा? हाँ।
नहीं आएगा, देख लीजिए आप, क्योंकि खुद पहला x था, दूसरे में वन जुड़ा है, तीसरे में दो जुड़ा है।
अच्छा पहला एक्स था। और अगर एक्स ना होता तो सेवन आता।
हाँ, अगर आप x plus one से लेते तो सेवन आता, बट आप x से ले रहे हैं ना तो x plus six आएगा। क्लियर हुआ आपको? यदि मैं अलग अलग दिखाऊं तो पहला नंबर है x, फिर क्या हुआ x plus one, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ,
X X plus one X plus two X plus three
ये चौथा हो गया, पांचवा क्या होगा,
X plus four dot X plus five X plus six.
छठवां क्या होगा और सातवां क्या होगा?
हाँ।
यही तो मैंने लिखा था कि सातवां x plus six होगा। क्लियर हो गया? क्योंकि मेरे को वैसे ही समझ में आ गया कि दूसरे वाले में आप वन ऐड कर रहे हो, उस मतलब बात करते हो दूसरे की ऐड कर रहे हो वन, तो जब बात करोगे सातवें की तो ऐड करोगे छः, मतलब जब सेवेंथ टर्म की बात करोगे तो आपको सिक्स ऐड करना पड़ेगा।
हम्म। छः।
समझ गए ना, इनमें थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। तो कह रहा है कि सात लगातार नंबर का जो एवरेज है, सात लगातार नंबर का एवरेज क्या है, ट्वेंटी है, तो अपॉन में मैं करूंगा कितना, सेवन, seven करूंगा ना, सेवन लगातार इक्वल्स टू कितना है, ट्वेंटी।
Twenty. Twenty seven twenty.
चलिए अब इसको हल करता हूं, मैं सॉल्व करता हूं। तो x x x x x x x कितने बार x है, सेवन बार, तो it will be seven x plus one plus two three, three plus three six, six plus four ten, ten plus five fifteen, fifteen plus six twenty one.
Seven bar seven X.
Okay, upon seven equals to how much, twenty.
Twenty one. Twenty.
Done. अब इसको तो सॉल्व करता हूं तो seven x plus twenty one equal to twenty multiply by seven and twenty seven या वन फोर्टी।
है ट्वेंटी इंटू सेवन क्यों?
क्यों नीचे से जाएगा तो मल्टीप्लाई होगा ना, ओके क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया।
अच्छा हाँ वो वो।
So seven x plus twenty one equals to twenty seven या one forty, so it will be one forty.
One forty to twenty one forty minus twenty one.
So seven x equals to one forty minus twenty one. Okay, so one forty में से ट्वेंटी वन माइनस कर लीजिए, दस में से एक गया नौ बन गया, ये थ्री काउंट होगा, three minus two one, one nine.
One one nine
Okay, so one one nine, तो seven x equals to one one nine, तो x equals to one one nine upon seven.
seven nine upon seven.
Okay, One one nine upon seven.
Seven one seven.
चलिए तो सेवन का डिवाइड करता हूँ वन वन नाइन में, है ना? One one nine divide by seven, बिल्कुल सही, सेवनटीन आएगा।
Seventeen.
सेवन वन जा सेवन और यहाँ पे आएगा फोर आ जाएगा, यहाँ पे nine seven, seventeen. Correct answer तो ये सेवनटीन टाइम चला गया, x equal to seventeen.
Seventeen.
Option देख के सेवनटीन में ताला ना मार दें, ऑप्शन देख करके सेवनटीन में टिक ना लगा दें, क्योंकि क्वेश्चन ने पूछा what is the largest number, क्या बोला लार्जेस्ट, तो लार्जेस्ट नंबर तो ये था ना एक्स प्लस सिक्स, तो लार्जेस्ट नंबर आपको बताना है, मतलब एक्स प्लस सिक्स बताना है।
Number. हाँ।
एक्स प्लस सिक्स, तो आपके पास एक्स की वैल्यू आई है सेवनटीन, सॉरी सिक्सटीन नहीं सिक्स लिखना था, सेवनटीन प्लस सिक्स कितना हो गया ट्वेंटी थ्री, मतलब इसका लार्जेस्ट नंबर जो होगा वो कितना होगा ट्वेंटी थ्री।
हाँ ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री।
क्लियर है बच्चों? So the largest number equal to twenty three, done. Okay चलिए गाइस अगला क्वेश्चन सो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 क्या कह रहा है, total value of a man property is rupees fifteen hundred, he gave one by five of his property to his wife, how much money he paid to his wife. देखिए total value of a man's property is fifteen hundred. मान लो कि किसी मैन के पास प्रॉपर्टी जो है वो उसकी टोटल प्रॉपर्टी जो है वो total value of a man's property is rupees fifteen hundred. ठीक है भाई, बहुत ही सिंपल है। मतलब जो टोटल प्रॉपर्टी की वैल्यू है उसके पास, उसके पास कितने रुपीस हैं फिफ्टीन हंड्रेड। फिफ्टीन हंड्रेड की property, he gave one by fifth property to his wife. अब वाइफ को कितना दे दिया, वाइफ को टोटल का यानी फिफ्टीन हंड्रेड का वन बाई फिफ्थ पार्ट वो दे देता है, वन बाई फिफ्थ। तो फिफ्टीन हंड्रेड का वन बाई फिफ्थ कितना होगा, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यानी कि थ्री हंड्रेड। कितना बन गया थ्री हंड्रेड। मतलब वाइफ को कितना मिल गया भाई साहब थ्री हंड्रेड। अब कह रहा है कि how much money he paid to his wife. लियो भाई साहब इतना सरल सवाल, थ्री हंड्रेड रुपीज। अब यदि ये कहता कि उसके पास कितनी बची हुई है तो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता हल्का सा। तो यदि उसके पास बची होती तो रिमेनिंग निकालने को होता तो फिफ्टीन हंड्रेड थ्री, उसमें से बंदे ने थ्री हंड्रेड दे दी वाइफ को, तो उसके पास कितनी बची ट्वेल्व हंड्रेड। बट क्वेश्चन केवल इसमें यही है कि उसके वाइफ को कितने मिले, तो करेक्ट आंसर कितने होंगे थ्री हंड्रेड। डन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 48, 49। 49 क्वेश्चन में पढ़ता हूँ। 16 man can complete a piece of work in 8 days, in how many days can 12 man complete the same piece of work. फिर से वही क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन भाई। मैन और डेज की बात हो रही है तो मैन अगर बढ़ेंगे तो डेज क्या होंगे, घटेंगे, ये सुनो। तो कह रहा है तो रूल क्या बनेगा इनवर्सली प्रोपोर्शनल का, मतलब man one upon man two equal to days two upon days one. तो फर्स्ट केस में कितने मैन थे, 16 मैन थे, और वो उस वर्क को कितने दिन में कंप्लीट करते थे, 8 डेज में। सेकेंड केस में 12 मैन हो चुके हैं, मैंने मान लिया एक्स। तो रूल क्या लगाएंगे, देखिए 16 Twelve equal to x upon eight, बस हो गया।
Sixteen Upon twelve equal to x upon eight.
तो sixteen into eight upon twelve कर लीजिए यहाँ पे यहाँ पे x आ जाएगा। फोर से काटिए, फोर टू जा एट, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ओके, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो सिक्सटीन टू जा thirty two by three, answer x equal to हो गया thirty two by three. Thirty two by three को फैक्टराइज कर लीजिए, thirty two by three mix fraction में, फैक्टराइज नहीं फ्रैक्शन में लिखेंगे, ओके थ्री
Three six जा। नहीं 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 टेन जा।
थ्री वन जा थर्टी थ्री, ये कैंसिल हो गया, ओके टू आ गया, तो आंसर कितना हो गया one S two two by three, कितना आ जाएगा, है ना।
वन।
तो how many days complete to complete the work, एक मिनट एक minute, thirty two by three आ रहा ना, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू बाई थ्री, हाँ ओके टेन आएगा यहाँ पे, गलती हो गई, थ्री टेन जा थर्टी होगा ना, मैं गलत कर रहा हूँ यहाँ पे, थ्री टेन जा थर्टी, तो आंसर होगा ten raise to two by three, कितना हो जाएगा ten S to two by three, yes बिल्कुल सही है, तो करेक्ट इसका आंसर सी है, ten S to three two by three days. बोलो क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, यहाँ पे डाउट आया है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी मैं पढ़ता हूँ आपके लिए। Perimeter of a rectangle is forty centimetre and the length and the breadth in the ratio of three ratio two respectively. Perimeter of rectangle, बिल्कुल वैसे ही क्वेश्चन है जैसा कि अभी अभी आपने कराया था। भाई लेंथ को x मान लीजिए, ब्रेड्थ को y मान लीजिए, और लेंथ और ब्रेड्थ का जो रेशियो आपको दिया गया है वो कितना दिया गया है, थ्री रेशियो टू दिया गया है। ओके थ्री रेशियो टू दिया गया। फाइनली आपको एरिया पूछा गया, बिल्कुल सिमिलर क्वेश्चन है। तो x कितना होगा थ्री के और y कितना होगा टू के, मतलब ये हो गया थ्री के और ये हो गया आपका टू के। अब कह रहा है कि इसकी पेरीमीटर जो दी गई है फोर्टी दी गई है, है ना, पेरीमीटर आपको दी गई है, तो आपको पता है कि पेरीमीटर क्या होती है, पेरीमीटर होती है two times length plus breadth. तो लेंथ यानी कि एक्स है, ब्रेड्थ कितनी है वाई है, तो two time length equal to three K, breadth equal to two K, तो थ्री के प्लस टू के कितना हो गया फाइव के, और फाइव के का डबल हो गया टेन के। लियो भाई साहब, अब जो इसकी वैल्यू दी गई है फोर्टी दी गई है, मतलब टेन के इक्वल्स टू कितना है फोर्टी, तो K equals to forty by ten means four, तो के की वैल्यू फोर आ गई है। अब के की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दीजिए, तो x equal to three into four twelve और y equals to two into four कितना हो गया बच्चों एट हो गया। तो x equals to twelve metre and y equal to eight metre. Clear है बच्चों, x equal to twelve metre and y equal to eight metre. तो x की वैल्यू ट्वेल्व मीटर आ गई है, y की वैल्यू एट मीटर आ चुकी है, बहुत बढ़िया आ चुकी है। आपको चाहिए है एरिया, तो area equal to x into y हो जाएगा, लेंथ इंटू ब्रेड्थ हो जाएगा। तो लेंथ की वैल्यू ट्वेल्व है और y की वैल्यू कितनी है एट, आंसर नाइन्टी सिक्स और एरिया की यूनिट क्या होगी मीटर स्क्वायर। तो चेक करिए ऑप्शन में है क्या 96 मीटर स्क्वायर, 96 मीटर स्क्वायर है क्या ऑप्शन में? यस, ओके, तो correct answer equal to 96, okay yes.
चलिए नेक्स्ट अब याद रखा करिए हमेशा क्वेश्चन को सॉल्व करते समय कि अगर आपको डायमेंशंस यानी कि लेंथ और ब्रेड्थ यदि सेंटीमीटर में दी गई हो तो सेंटीमीटर का जो एरिया होता है वो सेंटीमीटर स्क्वायर में आता है। और अगर आपको मीटर में दी गई हो तो एरिया किसमें आएगा? मीटर स्क्वायर में। Because जब आप मीटर और मीटर का मल्टीप्लाई करोगे तो मीटर स्क्वायर बनेगा। और जब आप सेंटीमीटर और सेंटीमीटर का मल्टीप्लाई करोगे तो सेंटीमीटर स्क्वायर बनेगा। अब अगर कोई कहोगे, सर, एक मीटर में दिया है और एक सेंटीमीटर में दिया है तो क्या करोगे? पहले इस मीटर को किसमें कन्वर्ट करोगे? सेंटीमीटर में। तभी हो पाएगा मल्टीप्लाई। ये नहीं हो सकता कि एक मीटर में रहे और एक सेंटीमीटर में रहे, आप मल्टीप्लाई कर दो। ऐसा नहीं हो सकता है। पूरी की पूरी कैलकुलेशन ना एक ही फॉर्म में होनी चाहिए। आइदर मीटर में होगी या सेंटीमीटर में होगी। डन। अगला क्वेश्चन बताएँगे। चलिए दोस्तों, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 है नेक्स्ट पेपर का। ओके, सैंपल पेपर जो भी है आठ या नौ होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ठीक है, पेपर नंबर नाइन है। तो चलिए पेपर नंबर नाइन का question number 51 the average of a man and his son is 16 year. अरे भाई, ये फिर से वही क्वेश्चन आ गया है। तो क्या बताने की ज़रूरत है? The average of a man and his son is 16 year. चलिए बता देता हूँ। तो मैन की एवरेज एज मैं मान लेता हूँ एक्स है, और जो उसका सन है उसकी एज कितनी मान लेता हूँ? वाई। और फिर से है एक्स और वाई का एवरेज, दोनों की एज का एवरेज जो दिया गया है आपको कितना दिया गया है? 16 ईयर दिया गया है। आगे पढ़ता हूँ। The ratio of their ages is 15 ratio 1 respectively. What is the son's age? इस बार तो आपको सन की एज मांगी गई है। ठीक है, चलिए इसको सॉल्व करता हूँ। तो x plus y equal to sixteen to जा thirty two, x plus y equal to sixteen to जा थर्टी टू है ना, आ चुका है यहाँ पे। X plus y equal to sixteen to जा थर्टी टू। आगे की क्या बात है कि जो दोनों की एज का रेशियो है वो फिफ्टीन रेशियो वन है, means x upon y equal to fifteen upon one. तो मैंने बताया था इसको k ले लीजिए, तो यहाँ भी k और यहाँ भी k, तो फादर हो गए फिफ्टीन के और सन की एज हो गई वन के, मतलब k होता है। और दोनों की अब यहाँ पे x की वैल्यू हो गई फिफ्टीन के और y की वैल्यू कितनी हो गई k। आपके पास वैल्यू क्या दी गई है? X plus y equal to thirty two है, वैल्यू पुट करिए। X की वैल्यू फिफ्टीन के और y की वैल्यू कितनी है k equals to thirty two, sixteen k equal to thirty two, तो k equals to thirty two by sixteen से कैंसिल हो गया टू टाइम्स, आंसर k की वैल्यू कितनी आ चुकी है टू। अब k की वैल्यू टू आ चुकी है, अब आपको किसकी एज चाहिए है? सन की एज चाहिए थे। सन की एज कितनी थी? Y, और y equals to क्या आ गया था? K आ गया था। K की वैल्यू कितनी आ चुकी है? टू, तो answer y equal to two years. Check करिए ऑप्शन में है क्या y equal to two years? So the age of the son equal to two years, बिल्कुल सही, करेक्ट हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं बच्चों, question number fifty two. The 10 men can complete a piece of work in 30 days. How many men are required to complete same work in 25 days? भाई बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, वही मैन एंड वर्क वाला क्वेश्चन है। अगर मैन बढ़ते हैं तो डेज क्या होते हैं? कम होते हैं, मतलब inverse relationship. Man one upon man two equal to days two upon days one. तो क्या सीन दिया गया है? टेन मैन कैन कंप्लीट, पहले सीन में ten man can complete a piece of work in thirty days, मतलब दस आदमियों को तीस दिन लगते थे।
ठीक है ना? अब कह रहा है कि अगर कोई काम 25 दिनों में पूरा हो रहा है तो बताइए कितने मैन लगेंगे इसको पूरा करने के लिए। मेरे को नहीं पता, मैंने एक्स मान लिया। क्या मान लिया मैंने? एक्स। तो m one m two, so ten upon x equal to बताइए क्या होगा, थर्टी अपॉन ट्वेंटी फाइव या twenty five upon thirty?
Twenty five upon
बिल्कुल सही, ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टी, क्योंकि day two upon day one, twenty five upon thirty. चलिए, तो आपको x चाहिए तो x को यहाँ ले जाइए, या अगर आप और डरपोक हैं तो एक काम करिए, इस पूरे को पलट लीजिए। तो यदि इसको पूरे को पलटोगे तो ये भी पलट जाता है, तो इसको x upon ten कर लो और इसको कितना कर लो, थर्टी अपॉन ट्वेंटी फाइव। इधर भी पलट लिया, इधर भी पलट लिया। अब x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थर्टी ऊपर है, थर्टी से टेन का मल्टीप्लाई होगा और नीचे कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव। ठीक है ना। चलिए थोड़ा सा इसको अरेंज करते हैं। थर्टी इंटू टेन कितना हो गया, three hundred. Thirty into ten कितना हो गया, थ्री हंड्रेड। थ्री हंड्रेड को लिखो three into hundred, three into hundred divide by कितना, ट्वेंटी five.
twelve
तो ट्वेंटी फाइव से फोर टाइम जाएगा तो थ्री फोर जा आंसर ट्वेल्व डेज। कितना हो गया, ट्वेल्व।
twelve
ओके, ट्वेल्व डेज नहीं होगा, ट्वेल्व मैन होंगे। कितने कितने लोगों ने, because man को आपने एक्स माना था, तो how many people, twelve people.
twelve
तो आंसर एक्स इक्वल टू बारह इंसान लगेंगे, तो यहाँ पे हो जाएगा काम पूरा। ओके गाइज, अगले डाउट्स की ओर चलते हैं। पेपर पर पेपर हमारे सॉल्व होते जा रहे हैं बड़ी स्पीड के साथ। पेपर अगला सैंपल पेपर की तरफ आ चुके हैं और पहला ही क्वेश्चन 41 ही डाउट है। आइए देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। The average attendance of a college for first for first three days of a week is 325 and for the first four days is 320. How many were present on the fourth day? ये जो क्वेश्चन है ना, ये बहुत मस्त क्वेश्चन है, बड़ी क्लास का क्वेश्चन है, इसलिए इसमें Navodaya वाले बच्चे बेचारे फिसल जाते हैं। थोड़ा सा एट्थ क्लास के लेवल का क्वेश्चन है ये। तो क्या क्वेश्चन है देखिए भाई, सात दिन स्कूल लगता है, है ना, सात दिन नहीं लगता, छह दिन लगता, Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday. तो क्या कह रहा है इसमें कि the average attendance of a college for the first three days, ठीक है ना, फर्स्ट थ्री डेज की एवरेज जो दी गई है, तो मैंने मान लिया कि पहले मंडे की अटेंडेंस थी एक्स एम, कितनी मान लिया, x M.
thirty X M
आप एक्स वन भी ले सकते हो, मगर एम इसलिए दिया कि आपको दिखाई दे। एक मैंने मंडे की अटेंडेंस मान ली एक्स एम, मैंने ट्यूसडे की अटेंडेंस मान ली एक्स टी, मैंने वेडनेसडे की अटेंडेंस मान ली कितनी, एक्स डब्ल्यू।
X W
अब आप बोलोगे सर थर्सडे में भी टी आएगा, तो एक काम करता हूँ मैं उसको उसको टी एच मान लो या गुरुवार मान लो एक्स जी, क्योंकि थर्सडे को हिंदी में गुरुवार कहते हैं।
T H
ठीक है भैया, चलो इतने में ही काम हो रहा, बाकी हमको करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में चार दिन का ही हिसाब किताब बोली गई है। कह रहा था average attendance of a college for the first three days, शुरू के तीन दिन की अटेंडेंस, तो क्या है तीन दिन का average, X Monday plus X Tuesday plus X Wednesday, कितने दिन हुए, थ्री डेज। थ्री डेज का जो अटेंडेंस दिया गया है, एवरेज दिया गया है थ्री ट्वेंटी फाइव है, कितना है, three twenty five है, ये एवरेज अटेंडेंस है थ्री डेज की।
five
चलिए तो X Monday plus X Tuesday plus X Wednesday equal to three twenty five multiply by three.
थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, कैरी I one, three to जा six plus one seven, three three ज़ा नाइन। ये हो गई मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे की कुल अटेंडेंस। ये बोलिए यस की नो। ये काम की चीज़ संभाल करके रख लीजिए, संभालने वाली चीज़ को इक्वेशन बोल देते हैं वन। क्या बोलते हैं?
One.
वन। आगे पढ़ते हैं। For the first four days, जो अगले चार दिन की अटेंडेंस है वो थ्री ट्वेंटी दी गई है, मतलब X Monday plus X Tuesday plus X Wednesday plus X Thursday को मैंने बोला था जी फॉर गुरुवार का जो अटेंडेंस का एवरेज है, बोलो अपॉन में कितना आएगा? फोर इक्वल टू कितना दे रखा है? थ्री ट्वेंटी। कितना दे रखा है?
Three twenty.
three Twenty दे रखा है इसका एवरेज। तो चलिए मैं निकालता हूँ। तो X Monday plus X Tuesday plus X Wednesday plus X गुरुवार यानी कि Thursday equal to three twenty into four हो जाएगा। फोर जीरो जा जीरो, फोर टू जा एट एंड फोर टू जा फोर थ्री जा twelve.
Four three two
क्या कह रहा है बताइए, फोर्थ डे की कितनी अटेंडेंस है? टोटल हमको फोर्थ डे यानी कि गुरुवार की अटेंडेंस चाहिए। तो ये हो गया इक्वेशन नंबर टू। बोलिए क्लियर? अब आप देखिए ध्यान से, आपने इतने की वैल्यू निकाल रखी है ऑलरेडी। मंडे, ट्यूसडे और वेडनेसडे की वैल्यू आपने कितनी निकाल रखी है? नाइन सेवेंटी।
five
तो इतने में इसको रिप्लेस कर दीजिए उठा के यहाँ पे, तो ये हो गया नाइन सेवेंटी फाइव प्लस एक्स गुरुवार बस का बच के कितना हो जाएगा वन टू एट जीरो।
zero
तो एक्स गुरुवार यानी कि थर्सडे की attendance equal to one two eight zero minus nine seventy five.
five
One two eight zero minus nine seventy five, दस में से पाँच गए पाँच, क्लियर हो गया। यहाँ पर कितना बचा seven से सेवन जीरो, यहाँ पर कितना हो गया ट्वेल्व में से नाइन गया कितना हो गया थ्री, और ये कैंसिल हो गया।
seven seven zero
तो करेक्ट आंसर, हम्म
nine seven
कैसे बचेगा सेवन भाई, कैसी बात कर रहे हो? ओके अच्छा ट्वेल्व में से कितना गया है?
twelve nine two two
okay हम्म कितना बचेगा <clears throat> भाई? थ्री ही तो बचेगा ना, नाइन प्लस थ्री ट्वेल्व, और ये कैंसिल हो गया, क्लियर है।
अरे हाँ three
तो आंसर हो गया थ्री हंड्रेड फाइव। चेक करिए क्या ऑप्शन में है क्या थ्री हंड्रेड फाइव, बिल्कुल है ऑप्शन नंबर डी। देखिए थ्री हंड्रेड फाइव, मतलब गुरुवार को कितने बच्चे आए होंगे पूरे स्कूल के? Three hundred five.
three hundred five
X G for गुरुवार है ना, थर्सडे में कंफ्यूजन हो जाता है इसलिए मैंने जी ले लिया था। क्लियर हो गया?
T H भी तो
यस, हाँ तो टी एच भी ले सकते थे, और you can say X Thursday equal to three hundred five. Done. Next question बताइए, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री।
नहीं।
हम्म, फोर्टी थ्री डन हो गया।
हम्म हो गया।
ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, forty six question number अगला है, देखते हैं दोस्तों क्या कह रहा है question number.
ये forty six
If hundred man can do hundred jobs in hundred days then one man can do one job. देखिए ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है, इसको मैं बाद में डिस्कस करूंगा, ये मैं बाद में डिस्कस करूंगा। चलिए अगला बताइए अभी।
कुछ क्वेश्चन थोड़े से प्रॉब्लमेटिक आ जाते हैं, मतलब कि उनका क्लियर नहीं रहता सोल्यूशन, तो उनको अपन बाद में डिस्कस करते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है forty fifty three, okay, I think it is practice set 11 है। 53 प्रैक्टिस सेट 11 का क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ। A gold bracelet is sold for rupees 14,500 at a loss of 20%। What is the cost price of the gold bracelet? Okay, what is the cost price of gold bracelet? ठीक है भाई, कह रहा है कि एक गोल्ड ब्रेसलेट जो है उसको सेल किया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे सेलिंग प्राइस दी गई है। जो सेलिंग प्राइस दी गई है वो दी गई है 14,500। ओके, 14,500। और यहाँ पर आपको दिया गया है लॉस परसेंट। कितना दिया गया है?
Loss percent.
Loss percent. Loss percent equal to दिया गया है 20%।
Percent.
20% Loss percent आपको दिया गया है 20%। ठीक है ना, 20% कह रहा कि कॉस्ट प्राइस कितनी होगी, इसकी आपको कॉस्ट प्राइस जो है कितनी होगी ये पूछी जा रही है। तो इसको दो तरीके से कर सकते हैं, या तो आपको लॉस परसेंट का फॉर्मूला पता हो तब आप कर सकते हैं, और लॉस परसेंट का फॉर्मूला यदि नहीं पता है तो आपको फिर इसको एक्स लेके करना पड़ेगा। तो पहले मुझे ये बताइए बच्चों की क्या आपको लॉस परसेंट का फॉर्मूला पता है? आपको प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला तो पता होगा।
Hmm.
Profit percent is equal to होता है प्रॉफिट यानी कि selling price minus cost price upon into hundred, याद है?
Selling price minus cost price upon cost price.
ये होता है प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला। और लॉस परसेंट का भी फॉर्मूला ऐसे ही बनता है। लॉस परसेंट में क्या होता है, ऊपर होता है कॉस्ट प्राइस और नीचे सेलिंग प्राइस,
Selling price.
ठीक है ना। Cost price minus selling price,
नीचे सेलिंग प्राइस.
नीचे क्या आएगा
Selling price.
भाई,
Selling price है ना सर?
जो लॉस होगा, लॉस और प्रॉफिट दोनों ही कॉस्ट प्राइस पे निकलते हैं, सेलिंग प्राइस पे नहीं निकलते, ठीक है ना।
अरे हाँ।
इनटू हंड्रेड ये होगा, ये फॉर्मूला होता है लॉस प्राइस का। ठीक है जी, आ गया समझ में। तो आइए करते हैं इसी क्वेश्चन से। तो लॉस आपको कितना लगा है, 20%। तो यहाँ पे क्योंकि परसेंटेज के साथ ही है तो आपको केवल 20 रखना है। क्या रखना है, केवल 20।
twenty.
Cost price, selling cost price X मान लीजिए, कितनी मान लीजिए एक्स, आपको पता नहीं है, माइनस सेलिंग प्राइस कितनी है, 14,500। क्लियर है, 14,500।
हम्म।
और यहाँ पे इसको भी कितना मान लिया आपने, एक्स, कॉस्ट प्राइस इंटू कितना हो गया, 100। बोलिए क्लियर है, इंटू यहाँ पे हो गया 100।
हम्म।
चलिए अब सॉल्व आराम से करना आपको। देखिए ये x यहाँ जाएगा तो ये बन जाएगा 20x, क्या बन जाएगा, 20x बनेगा ना ये।
हम्म। हम्म।
और यहाँ पे क्या आएगा, x minus fourteen thousand five hundred multiply by hundred, multiply by hundred, ठीक है ना।
hundred.
अब इस 100 को ये मल्टीप्लाई में है तो यहाँ डिवाइड में भेज दीजिए, बोलिए क्लियर हो गया? फॉर ट्वेंटी से कितने बार कैंसिल हो गया? फाइव बार। तो क्या बच गया यहाँ पे ये x upon five, x upon five equal to x minus fourteen thousand five hundred.
Five
अब फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड को यहाँ भेज दीजिए, ये माइनस में है तो इधर आके प्लस हो जाएगा फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, और x में x upon five इधर प्लस में था तो उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस में। बोलिए हुआ कि नहीं हुआ?
hmm
चलो चलो करते जाते हैं। तो ये कितना हो जाएगा, x के नीचे वन है, एलसीएम आएगा फाइव, फाइव में वन का डिवाइड देंगे फाइव आएगा, फाइव में x का मल्टीप्लाई फाइव एक्स, और यहाँ पे x ही आ जाएगा because five में फाइव का डिवाइड होगा वन, वन एक्स या वन एक्स, ठीक है ना, फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये कितना बन गया भाई साहब, फोर एक्स। कितना बन गया, equal to fourteen thousand five hundred, और इस फाइव का ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा, so five multiplied here, yes और नो।
four x
Now here zero zero five five जा ट्वेंटी फाइव, कैरी आ गई टू, फाइव फोर जा twenty plus two twenty two, five one जा five plus seven, seven twenty five equal four equal to four x.
two twenty two two seven seventy two thousand five hundred
तो x equal to seventy two thousand five hundred divide by four, divide by four, ठीक है ना।
two thousand five hundred upon four
तो हमको क्या चाहिए, x ही तो चाहिए, x मतलब क्या है, कॉस्ट प्राइस। तो seventy two thousand five hundred, seventy two thousand five hundred divide by four. अब इसको दो तरीकों से कर सकते हो यार, इसको या तो डिवाइड कर दो वो भी कर सकते हो, नहीं तो एक और तरीका है, x equal to seven twenty five को अलग लिखो और इसको लिख दो हंड्रेड, और हंड्रेड डिवाइड बाई कितना, फोर।
four four को टू इंटू टू नहीं लिख सकते।
तो यहाँ से कितना आ गया, अरे भाई क्या टू इंटू टू लिखोगे, कोई ज़रूरत ही नहीं उसको लिखने की, सीधे हंड्रेड को मल्टीप्लाई करके ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड, यस और नो, मतलब ऊपर कितना आ गया seven twenty five multiply by twenty twenty five.
हम्म hundred twenty five
Okay, अब ट्वेंटी फाइव की टेबल पढ़ दीजिए आप। ओके, और दूसरा आप डिवाइड भी कर सकते थे, seven twenty five double zero को डायरेक्टली आप किससे डिवाइड कर सकते थे, फोर से, यहाँ भी कर सकते, फोर वन जा फोर, बोलिए यस और नो, कितना आ गया यहाँ पे थ्री टू, फोर एट जा थर्टी टू, फोर एट जा थर्टी टू, ये खलास हो गया। फिर फाइव उतरा तो फोर वन जा फोर फिर से आ गया, और यहाँ पे कितना आ जाएगा भाई साहब आपके पास में वन आ गया और जीरो उतर गया, फोर टू जा एट, फोर टू जा एट, इधर पे टू बच गया, जीरो फिर से उतर आया, फोर फाइव जा twenty, answer eight, eighteen thousand one hundred twenty five, eighteen thousand one hundred twenty five.
eight five
देखिए ऑप्शन में है क्या eighteen thousand one hundred twenty five, बिल्कुल है, तो यही है इसका कॉस्ट प्राइस, इसने इतने में खरीदा होगा, x equal to eighteen thousand one hundred twenty five.
हाँ है five
तो याद रखिएगा सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस का जो फॉर्मूला है प्रॉफिट परसेंट का, दोनों ही जो परसेंटेज निकलते हैं वो हमेशा किस पे निकलते हैं, कॉस्ट प्राइस पे।
cost price
okay, तो प्रॉफिट परसेंट का मैं फॉर्मूला बता देता हूँ। प्रॉफिट परसेंट इक्वल्स टू होता है selling price minus cost price upon cost price into hundred, और लॉस परसेंट का फॉर्मूला होता है equal to cost price minus
upon उल्टा लिख दिए।
गलत, बिल्कुल सही लिख रहा हूँ, क्योंकि कॉस्ट लॉस में हमेशा कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होती है और सेलिंग प्राइस कम होती है। लॉस आपको कब मिलता है? जब आप खरीदते ज़्यादा में हैं और बेचते कम में है, तो इसीलिए तो यहाँ पे ऐसा होगा।
कम
और अपॉन में यहाँ पे क्या होगा? Cost price into hundred. Clear हो गया? ये दो फॉर्मूले रहेंगे तो आपको ऐसा बन जाएगा। एनी प्रॉब्लम?
नो नो
कोई दिक्कत? हम्म। एक और तरीका इस क्वेश्चन को करने का, एक और तरीका है इस क्वेश्चन को करने का बिना फॉर्मूले के, बिना फॉर्मूले के, उसको भी मैं बता देता हूँ।
formula
क्या क्वेश्चन तो आपने बता दिया मैंने। मान लीजिए कि आपकी कॉस्ट प्राइस एक्स थी, कॉस्ट प्राइस क्या थी? एक्स थी। अब सेलिंग प्राइस कितनी है? X minus twenty percent of X. बोलिए यस की नो? मतलब एक्स माइनस ट्वेंटी परसेंट मतलब ट्वेंटी अपॉन हंड्रेड ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई यानी एक्स, यानी एक्स माइनस ट्वेंटी से काट दीजिए फाइव बार, एक्स माइनस कितना हो गया? एक्स अपॉन फाइव, तो एलसीएम ले लीजिए, ये हो गया five x minus x upon five, बोले तो फोर एक्स बाई फाइव। ये क्या है? ये ये आ गई है सेलिंग प्राइस। क्या आ गई है?
selling
Selling price. Selling price आ चुकी है। कैसे निकली सेलिंग प्राइस? कॉस्ट प्राइस में से लॉस को माइनस कर दिया।
loss को माइनस कर दिया।
लॉस कितना है? Twenty percent, minus करके सेलिंग प्राइस आ गई।
twenty percent
अब सेलिंग प्राइस जो दी गई है वो दी गई आपकी चौदह हजार पांच सौ। देख लीजिए क्वेश्चन में दी गई है ना सेलिंग प्राइस जो है आपको वो दी गई है चौदह हजार पाँच सौ, यानी फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
क्या जी?
तो सेलिंग प्राइस आपने यहाँ पे कितनी निकाली? फोर एक्स अपॉन फाइव निकाली ना, फोर एक्स अपॉन फाइव, और ये दे रखी इक्वल टू कितनी?
हम्म।
फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो x equal to fourteen thousand five hundred multiply ऊपर में फाइव और डिवाइड में कितना?
Four
four. अब इसको सॉल्व कर लीजिए तो यही आपका आंसर आ जाएगा। इतनी मेहनत करे बगैर आपका आंसर आ जाएगा eighteen thousand one hundred twenty five. One hundred कितना था भाई? सेवेंटी फाइव की ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव। इसको सॉल्व कर लीजिए तो आपका आंसर आ जाएगा eighteen thousand one hundred twenty five.
one hundred twenty
तो ये भी सरल लगे आपको तो डायरेक्टली इससे कर लीजिए, इसमें कंसेप्ट लगेंगे, उसमें फॉर्मूला लगेगा, जो अच्छा लगे आपको कर लीजिए। बोलो क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 54। अगला क्वेश्चन 54 क्या कह रहा है question 54? A boy do a work in 5 days working 7 hour per day. If he does 5 hour per day what would he number of days. देखो भैया, अगर आप टाइम बढ़ाओगे तो डेज क्या होंगे काम के? कम होंगे।
कम होंगे।
ये सुनो, मतलब अब यहां पे मैं लिखता हूं time one upon time two equal to day two upon day one.
हम्म। Day two upon day
अब आइए सीन बनाते हैं क्वेश्चन का। अब boy do a work 5 days in 5 days working 7 hour, तो जब 7 आवर काम करता है तो इसका काम कितने दिन में हो जाता है?
working
5 डेज में।
five days
ये सुनो, क्लियर है ना?
हाँ।
If he does 5 hour per day, है ना, सेवन। अब फिर does five hour per day, कह रहा कि अगर वो पाँच घंटे पर डे काम करे, ठीक है ना, पाँच घंटे पर डे काम करे, तो बताइए नंबर ऑफ डेज कितने लगेंगे। हमने क्या मान लिया, एक्स।
एक्स
तो चलिए सेवन था पहला टाइम, बाद में कितना था, फाइव। यहाँ पे बताइए फाइव अपॉन एक्स आएगा कि एक्स अपॉन फाइव आएगा?
यहाँ पे सेम रहेगा।
अरे एक्स अपॉन फाइव कितना आएगा, एक्स अपॉन फाइव।
नहीं एक्स अपॉन एक्स
भाई रेसिप्रोकल है ना, इनवर्स रिलेशनशिप है, यस और no, x upon five.
और अगर यूनिवर्सल रहेगा तो?
क्लियर हो गया, आ गया समझ में?
हाँ यूनिवर्सल तो।
यूनिवर्सल नहीं, उसको इनवर्स बोलते हैं, यूनिवर्सल नहीं इनवर्स बोलते हैं, समझ गए? यूनिवर्स का मतलब ब्रह्मांड होता है, इनवर्स का मतलब उल्टा होता है, है ना, सेम मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल।
और सेम वाले को क्या कहते हैं? डायरेक्ट
चलिए तो छोटी सी बात है, फाइव से फाइव क्या हो गया, कैंसिल, तो answer x equal to seven, कितना होगा, सेवन। तो कितने डेज लगेंगे, सेवन डेज। कितने डेज लगेंगे, सेवन डेज। है ऑप्शन में सेवन डेज, यस, तो सेवन डेज में उसका काम बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए।
अरे ये सारे ऐसे
चलिए 55, 56, कोई डाउट है क्या? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए अगला। तो गाइज बड़ी मस्त रफ्तार के साथ हमें क्वेश्चन कर रहे हैं और अभी हम आ चुके हैं 52 क्वेश्चन नंबर पे। नेक्स्ट अपना जो डाउट है 52 है। The owner of a television shop charges his customer 60% more than the cost price. The customer pays 16,588 for a television, then what is the cost price of a television? लियो भाई साहब, मान लो कि उसकी कॉस्ट प्राइस कितनी थी, एक्स थी।
एक्स एक्स थी
कितनी थी कॉस्ट प्राइस, एक्स, और वो उसने जो प्रॉफिट लिया है वो 16% लिया है। प्रॉफिट इक्वल टू कितना, 16%, और इतना प्रॉफिट लेने के बाद उसने जो सेल किया है, सेलिंग प्राइस इक्वल्स टू है उसकी 16,588।
सिक्सटीन परसेंट एट्टी एट
क्लियर हो गया? तो भाई मैं क्या कहता हूं कि जो सेलिंग प्राइस इक्वल टू होती है वो होती है कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट। होती कि नहीं होती बताइए?
होती है।
जितने का खरीदा उसमें कुछ प्रॉफिट जोड़ोगे। कॉस्ट प्राइस पता नहीं है, कॉस्ट प्राइस कितनी मान ली अपन ने, एक्स। कितनी मान ली, एक्स।
एक्स
सेलिंग प्राइस अपने पास कितनी है, 16,588 प्लस प्रॉफिट कितना है, 16%। प्रॉफिट कितना है, तो 16% मतलब अपॉन में 100, और प्रॉफिट किस पे लगता है, कॉस्ट प्राइस पे, है ना।
सिक्सटीन हंड्रेड
16% ऑफ एक्स, ऑफ एक्स, तो मैं यहां लिख दिया 16% ऑफ एक्स, बिल्कुल सही है नहीं, एक्स अपॉन 16 अपॉन 100 और यहाँ पे इंटू कितना आ जाएगा, एक्स।
एक्स मतलब इंटू एक्स
क्लियर है, 16 एक्स अपॉन 100, और ये सब कुछ कितने इक्वल है, 16,588 के। चलिए चलने दीजिए गाड़ी, 16,508 को 88 को मत छेड़िए। एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम कितना आएगा, 100, 100 इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा 100 एक्स, बोलिए ऐसा नो, प्लस 16 एक्स, ओ प्लस कितने एक्स, 16 एक्स।
सिक्सटीन
देखिए 100 एक्स यहाँ चला गया, 1 गया, 100 में 1 का डिवाइड हुआ 100 आया, 100 इंटू एक्स हुआ कि नहीं हुआ, तो ये कितना हो गया 116, 116 एक्स Upon hundred equal to sixteen thousand five hundred eighty eight, ठीक है ना।
सिक्सटीन
अब देखिए इतना बेचा है जब तो मतलब कॉस्ट तो ज़्यादा होगी इसकी, खरीदा तो महंगे में होगा तभी तो फायदे में बेच रहा है, इसलिए इतनी बड़ी कैलकुलेशन हो रही है। तो sixteen thousand five hundred eighty eight multiply by hundred, बोलिए सोनू, Equal to one hundred sixteen x, clear.
हम्म।
तो x की वैल्यू चाहिए तो 116 वहाँ ले जाइए, 16,588 मल्टीप्लाई में 100 को रहने दीजिए और अपॉन में क्या चला गया 116।
हम्म। तीन।
क्लियर हुआ? अब आपको इसमें मल्टीप्लाई सॉल्व करना पड़ेगा, इसको क्या करना पड़ेगा, सॉल्व करना पड़ेगा, थोड़ी सी मेहनत लगेगी।
फोर।
ओके चलिए आइए तो मैं आपको सॉल्व करना सिखाता हूँ। छः प्लस एक सात और सात और एक आठ। ओके ये एट की टेबल में आ रहा है, मतलब इसके डिजिट का सम जो है लास्ट के थ्री डिजिट का सम किससे डिवाइड है, एट से, है ना। ओ टू से भी डिवाइड हो जाएगा, चलो तो टू से निपटाते हैं इसको।
हाँ टू।
चलिए टू फाइव जा टेन, टू फाइव जा टेन एंड टू एट जा सिक्सटीन, ठीक है ना।
टेन। हम्म।
यहाँ इसको काटता हूँ मैं, देखिए टू एट जा सिक्सटीन, फिर टू टू जा फोर, टू टू जा फोर, है ना, फिर टू नाइन जा एटीन एंड टू फोर जा एट, ये सोनो हाँ
टू एट जा सिक्सटीन टू टू जा फोर टू टू जा नाइन जा है फोर वन एटीन हाँ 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 हाँ।
है ना, क्लियर हो गया ना। और फिर देखिए यहाँ कट जाएगा ट्वेंटी नाइन से, अरे उसको मत काटिए, उसको सौ को रहने दीजिए ना, उसको क्या दिक्कत है।
टी अरे इसको नहीं काटो।
अब टू से फिर से काटा ट्वेंटी नाइन, भाई एक ही को काटा जाता, दो को नहीं काटा जाता। हाँ अब टू से काटते हैं इसको ट्वेंटी नाइन, ये सौ नो। अब फिर से इसको काटूंगा, टू फोर जा एट, टू वन जा टू, टू four जा एट और टू सेवन जा four one four seven, four one four seven.
Four one four one two four जा एट सेवन। अब सेवन से कट रहा है।
Wait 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 wait, अब ट्वेंटी नाइन से ही जाएगा क्योंकि ये प्राइम नंबर होता है ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन क्या होता है, प्राइम नंबर।
नहीं नहीं।
चलिए तो four one four seven divide by twenty nine, तो ट्वेंटी नाइन से वन बाई ट्वेंटी नाइन, नौ दो ग्यारह, बोलिए हाँ या ना, ग्यारह में से दो गए नौ, नौ गए दो बच गया, और यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर कितना बच जाएगा वन, बिकॉज ये टू है तो ये वन बन जाएगा twelve.
nine. हम्म।
Okay now one twenty four, four carry आ गया, बोलो ऐसा नो। चलिए ट्वेंटी नाइन का टेबल पढ़ता हूँ मैं, कितने बार, चार बार पढ़ता हूँ, ट्वेंटी नाइन इंटू फाइव पढ़ता हूँ।
हम्म।
ओके फाइव नाइन जा नौ पाँच पैंतालीस का फाइव, ओके फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फाइव फाइव टू जा टेन, तो फोर बार जाएगा, कितने बार जाएगा, फोर बार, twenty nine into four times, four nine जा थर्टी सिक्स कैरी आ गई थ्री, फोर थ्री जा एट, फोर टू जा eight plus three eleven, so three times sorry four times में कितना बार गया, one hundred sixteen, one hundred sixteen, four fourteen minus six eight, clear, one minus one zero and one minus one zero.
Sixteen.
Now it is eighty seven.
Eighty seven.
Okay three times twenty nine three जा एट्टी ओके, ट्वेंटी नाइन थ्री या एट्टी सेवन कैंसिल हो गया भाई साहब, तो आंसर आ गया ये कट करके ट्वेंटी नाइन से ये कट गया, how many times one forty three, अब बचा क्या हंड्रेड, तो one forty three multiply by hundred equal to कितना एक्स, तो करेक्ट आंसर इज fourteen thousand three hundred. ले भाई साहब, बेचा कितने में था, sixteen thousand five hundred eighty eight में, यस, तो करेक्ट आंसर इसका जो परचेस है, जो इसकी कॉस्ट प्राइस है वो है फोर्टीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। समझ में आ गया?
हम्म, है।
Yes, so correct answer is fourteen thousand three hundred, done it is. Okay guys, next question की तरफ चलते हैं, question number forty six, test paper number fifteen. Forty six question क्या कह रहा है? In a class there are forty boys and average age is sixteen year. One boy is seventeen year leaves the class and another boy joining. The average comes fifteen point eight seven five year, the age of the new boy. भाई खतरनाक क्वेश्चन है, आराम से करना पड़ेगा, समझो क्या है। In a class there are forty boys and their average age is sixteen, sixteen years. तो चालीस लड़के हैं, पहले एज की मान लो एक्स वन है, दूसरे की मान लो एक्स टू, चलते चलते चालीस बच्चों की एज है, लास्ट वाले की है एक्स फोर्टी, लास्ट वाले की है एक्स फोर्टी। सबकी एज का जो एवरेज है, फोर्टी स्टूडेंट की एज का एवरेज में कितना आएगा, डिवाइड बाई फोर्टी, जो एवरेज एज आ रही है वो आ रही है सिक्सटीन ईयर।
फोर्टी।
कितनी एज आ रही है?
Sixteen.
So X one plus X two, जितने भी बच्चे भरे हुए हैं इसमें सबकी age up to X forty equal to multiply कर दो, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर और साथ में एक जीरो आ गया, आ गया सिक्सटीन इंटू फोर्टी, डायरेक्ट कर दिया मैंने। ये काम की चीज़ है, इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो। क्या दे दे इक्वेशन नंबर वन। अब हो रहा असली क्वेश्चन शुरू। If a boy age seventeen year leave the class and another joining, कह रहा है कि एक बच्चा चला गया जिसकी एज कितनी है सेवनटीन ईयर, और एक दूसरा बच्चा आ गया, ठीक ना, तो एवरेज एज जो हो जाती है वो होकर के fifteen point eight seven five year हो जाती है।
सेवनटीन ईयर। जिसकी
ध्यान से सुनना भाई साहब, कुछ बेहतरीन होने वाली बात। देखिए जी होता क्या है, यहां पर एक बच्चा बैठा हुआ है जिसकी एज सत्रह साल है। इसकी एज कितनी है?
सत्रह।
सत्रह साल है। किसी दिन वो चला जाता है, किसी दिन वो क्या हो जाता है, चला जाता है। अब देखना सारी कैलकुलेशन बड़ी मजेदार है। X one plus X two plus ट ड ड ड ड ड, ये बीच में सत्रह वाला बैठा हुआ था, प्लस ड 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 ट ट ट ट ट ट ट ट ट, ठीक है, प्लस चालीस।
हम्म।
अभी तो सब कुछ सही था, बोलो हाँ जी। अब होता क्या है भाई साहब, होता है एक दिन कि सत्रह वाला इस क्लास को छोड़ के चला जाता है, सत्रह वाला इस क्लास को छोड़ के चला जाता है, मतलब ये जो सत्रह प्लस में था ये माइनस सत्रह भी हो गया। बोलो हो गया कि नहीं हुआ?
हो गया कि नहीं हुआ? सत्रह वाला चला गया।
हम्म।
ठीक है तो ये जो बच्चा मेरे 640 है 640 से, क्योंकि इनकी टोटल एज का सम 640 था तो इससे भी 17 की कमी आएगी कि नहीं आएगी इसमें भी?
आएगी।
आएगी बिल्कुल भाई साहब तो 17 की कमी हो गई।
माइनस सत्रह।
मतलब हो क्या रहा है कि हमने इसमें इस तरफ़ भी माइनस किया तो इधर भी माइनस किया, समझ गए? और इसकी जगह एक नया बंदा आ गया, इसकी जगह एक नया बंदा आ गया, उसकी हमको एज का पता नहीं है, तो उस नए बंदे की एज हमने मान ली एक्स न्यू, कितनी मान ली?
नया बंदा। नहीं है। न्यू। X new.
X new. तो इस बंदे की एज को जब हमने यहाँ जोड़ा है, है ना, इस बंदे की एज क्या है? एक्स न्यू, नया बंदा आ चुका है, ठीक है ना। ये निकला, ये निकल गया और इसकी जगह ये नया बंदा आ चुका है, ठीक है ना, ये नया बंदा यहाँ पे आ चुका है।
हम्म। हम्म।
तो अब टोटल जो बंदे हैं, ये सत्रह से सत्रह क्या हो गया बेटा? कैंसिल।
खटक खटक हम्म।
कैंसिल हो गया कि नहीं हो गया? सत्रह से सत्रह जो है वो कैंसिल हो चुका है, ठीक है ना, सत्रह से सत्रह यहाँ पर कैंसिल हो चुका है। अब कह रहा है कि ऐसा करने के बाद देखिए बच्चों, तो आपको करना क्या ना, अभी आप इसको ये देखिए कि 17 माइनस करिए, हम्म, देखिए तो आपने क्या किया है, इसका क्वेश्चन का कहना है कि एक नया बंदा आया तो 17 में से 17 आपने माइनस कर दिया, ओके, मतलब जो 17 का इफेक्ट था वो कैंसिल हो गया, उसकी जगह ये नया बंदा आ गया, उसकी जगह ये नया बंदा आ गया है, ठीक है ना, ठीक है।
हम्म।
तो इसको एक बार मैं फिर से थोड़ा सा लिखूँगा, कैसे लिखूँगा देखना भाई, क्या सीन था, x1 plus x two plus बीच में ये बैठा बच्चा बैठा हुआ था जिसका एज कितनी थी 17 ईयर, और प्लस ऐसे ऐसे करके 40 बच्चे थे, बोलो हाँ ना।
हम्म। हम्म।
फिर ये 17 ईयर वाला बच्चा चला जाता है, 17 ईयर वाला बच्चा चला जाता है, बोलो हाँ जी, ये एक्स सेवनटीन है, इस एज का बच्चा चला जाता है 17 ईयर का, और इसकी जगह एक नया बच्चा आ जाता है, इसकी जगह एक नया बच्चा आ जाता है, आ गया।
हम्म। और
तो 17 ईयर वाला पहले था, अब चला गया, पहले था और अब चला गया, ठीक है ना, ये पहले था और अब ये चला गया है, अब इसकी जगह एक नया बच्चा आ गया है, इसकी जगह एक नया बच्चा आ चुका है।
चला गया।
तो देखिए राइट साइड में क्या डिफरेंस आएगा, अब मजे की बात है, राइट साइड में क्या डिफरेंस आएगा देखिए। तो राइट साइड में आपके पास जैसे मैं कर रहा था कि पहले टोटल 40 बच्चों की एज का टोटल कितना था, 640।
हाँ।
अब उसमें से जो एक बच्चा था जिसकी एज 17 थी वो इधर भी माइनस हो गया, तो उसकी एज इधर भी तो माइनस होगी ना, बोलिए ऐसा नो, तो वो माइनस हो गई है और ऐड हो करके कितना हो गया है, एक नया बच्चा जिसकी एज कितनी है, एक्स एन, कितनी है as, X N.
हम्म। हम्म। X L.
Clear हो गया। तो ये जो 17 एज थी, उसका हिसाब किताब तो टोटल कैंसिल हो गया। कैंसिल हो गया? अब पहले ये बताइए, पहले कितने बच्चे थे? चालीस थे। कितने थे?
चालीस।
अब एक गया और उसके बदले में एक आ भी गया नया वाला। अब कितने बच्चे हैं?
चालीस
चालीस ही बच्चे होंगे। समझ गया ना? अब कह रहा है कि इन नए वाले बच्चे जो आए हैं, इनका जो एवरेज है एज का, वो कितना मिल रहा है? वो मिल रहा है आपको eight fifteen fifteen point eight seven five. कितना मिल रहा है?
fifteen point eight seven five.
eight seven five. मतलब जो नई वाली आपकी लिस्ट बनी है बच्चों की, नई वाली लिस्ट बनी है, तो नई वाली लिस्ट क्या बनी है आपकी?
X one plus X two
x one, एक minute, एक one plus X two plus dot dot dot, सत्रह वाले की जगह नया वाला बच्चा आ चुका है X N plus dot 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 X forty.
X N X forty.
ये सुनो, इनका एवरेज डिवाइड बाई कितना करोगे? फोर्टी, क्योंकि अभी भी कितने बच्चे हैं? फोर्टी बच्चे हैं। कितने बच्चे हैं?
Forty.
Forty इक्वल्स टू कितना आ रहा है? फिफ्टीन पॉइंट क्वेश्चन में दिया है eight seven five, fifteen point eight seven five दिया कि नहीं दिया है?
Five.
बिल्कुल दिया है। ये देखिए 15.875।
Hmm.
अब देखिए भाई काम की बात क्या है, ये जो ऊपर वैल्यू लिखी हुई है इसकी वैल्यू आपको ये दी हुई है, ये देखिए ये चीज दी गई है। 640 थी, 17 निकला, माइनस सत्रह प्लस एक्स न्यू, तो मैं इसकी जगह लिख सकता हूँ, ऊपर जो वैल्यू निकाली है मैंने इसकी जगह लिखूंगा, बोलिए कितना, 640 Plus 17 और माइनस का एक्स, ओ सॉरी माइन नहीं नहीं माइनस सेवनटीन था, मैंने मिस्टेक से लिख दिया, minus seventeen and minus X new.
Three. Forty. Hmm. Plus seventeen क्यों? अच्छा। Minus क्यों?
अरे भाई यहाँ पे क्या था, ओ ये सॉरी सॉरी, इसको बोलिए ना एक्स एन प्लस है, ये सुनो अपॉन कितना 40, अपॉन कितना 40 इक्वल टू 15.875, डन।
वही तो। फाइव।
चलिए तो 66 40 में से 17, 40 में 17 जाता कितना बनता बताइए, 40 में से 17 जाएगा तो कितना बनता है 23, कितना बचेगा 23।
हाँ।
तो ये हो गया 623 प्लस एक्स न्यू बच्चे का एज, ये सुनो इक्वल टू 15.875 मल्टीप्लाई बाई 40, मल्टीप्लाई बाई, इसको उड़ा दो, चलो भाई साहब इसको उड़ा दिया अपन ने, तो ये आ गया अपॉन 1000 आ गया, क्लियर हो गया, अपॉन 1000 आ गया, एक जीरो से एक जीरो क्या हो गया Cancel, और फोर से Four से 25 बार ये चला गया, तो ऊपर कितना बचा 15875 divide by 25, clear हो गया।
फोर्टी। Upon one thousand. हम्म। एक ज़ीरो से cancel. Twenty five. Twenty five. Five.
तो इसको मैं 5 से कैंसिल कर लूं या 25, 5 ठीक है ना, तो 25 से भी चला जाएगा, तो 25 से करता हूं तब अच्छा रहेगा।
Twenty five twenty five ये डायरेक्ट इससे ही जा रहा है। हाँ।
5 से 5 5 जा 25, 5 3 जा 15, फिर 5 1 जा 5, 3 बच गया, 7 आ गया, 5 7 जा 35, यस और नो, 5 7 जा 35 एंड 5 2 जा 25, 3 1 7 2, देख लीजिए, ठीक है ना, देख लीजिए 5 3 जा 15, फिर 5 1 जा 5 किया तो यहाँ पे 3 बचा और 7 बचा, फाइव फाइव सेवन जा 35 एंड 5 2 जा 25, बिल्कुल सही है।
फाइव थ्री फिफ्टी। हाँ। टू फाइव। हाँ। रुको रुको। थ्री।
आ, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव फाइव आएगा यस चलिए फिर से इसको काटता हूँ मैं तो फाइव सिक्स जा थर्टी फाइव थ्री जा fifteen six thirty two six thirty two बिल्कुल सही।
ट्वेंटी ट्वेंटी वही तो सर। हाँ one seven five five three fifty
क्लियर हो गया? तो देखिए यहाँ पे सिक्स ट्वेंटी थ्री प्लस नए बच्चे की एज का जो सम आया है वो कितना आया है? सिक्स थर्टी to तो एक्स न्यू बच्चे की जो एज होगी that is equal to six thirty two minus six twenty three okay answer कितना हुआ?
two
नाइन कितना हुआ?
nine nine
nine तो चेक करिए भाई ऑप्शन में क्या नाइन ईयर है?
हाँ है। नहीं है।
है ऑप्शन में? नहीं है?
नहीं है।
हो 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 हो, कुछ तो मिस्टेक हुई है इसका मतलब नाइन ईयर नहीं आ रहा twenty three six thirty two six twenty three कहाँ पे मिस्टेक हो सकती है? एक बार फिर से चेक करते हैं कैलकुलेशन ही गलत हुई होगी। Wait six forty minus seventeen six forty में से सेवनटीन जाएँगे तो ट्वेंटी थ्री और सात thirty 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 plus ten forty बिल्कुल सही है six twenty three plus x new equal to fifteen point eight seven five into forty यहीं पर कैलकुलेशन में ही यदि कुछ मिस्टेक हुई होगी तो हुई होगी। कैलकुलेशन में ही कोई मिस्टेक हुई होगी तो हुई होगी। ओके, फिर से इसको करते हैं कैलकुलेशन को। Six twenty three plus x new equal to fifteen point eight seven five into forty so I can write it divide by one thousand one thousand zero से ज़ीरो कैंसिल फोर से जाएगा twenty five times and twenty five times में मैं डायरेक्टली डिवाइड करता हूँ one five eight seven five divide by twenty five okay so twenty five six ज़ा वन फिफ्टी ओके सो कितना आएगा? एट सेवन उतरेगा यहाँ पे कैंसिल हो गया। Now twenty five three ज़ा seventy five so how much it is here will be seven में से फाइव गए टू और यहाँ पे one. Now it is one twenty five one twenty five six thirty five one twenty five yes so six thirty five answer आ रहा है।
हाँ। पहले सिक्स थर्टी टू आ रहा था।
ओके, यही गलती हुई है तो six thirty five correct तो सिक्स थर्टी फाइव टाइम्स इसने कैंसिल कर दिया।
five
Okay so six twenty three plus x new equal to six thirty five so x new equal to six thirty five minus six twenty three two one cancel.
two one हाँ सही है।
तो करेक्ट आंसर नए बच्चे की जो एज है वो ट्वेल्व ईयर है। हाँ कोई मिस, मिस्टेक हो गई थी।
वही हुई थी divide.
तो x n equals to twelve years ठीक है ना? तो बड़े आराम से करिएगा और मैंने बताया ऐसे क्वेश्चन एकदम लास्ट में अटेम्प्ट करिए क्योंकि बहुत भारी भरकम क्वेश्चन है ये।
हम्म।
इसमें तो बहुत खासी अप्रोच लग रही है क्योंकि सत्रह पहले माइनस करना पड़ेगा, फिर नए वाले बच्चे को ऐड करना पड़ेगा और जो यहाँ कर रहे हो वो राइट में भी करना पड़ेगा क्योंकि अगर बच्चे की एज इधर माइनस होगी तो टोटल में भी तो कमी आएगी ना। यस डन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोई?
चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन रेशियो एंड प्रोपोर्शन का है, क्वेश्चन नंबर 49। क्या डिस्कस हो रहा है भाई question? A B C divide an amount 9861 among the three among themselves in the ratio 3 ratio 11 ratio 5 respectively. What is the B share in the amount? Okay, B का शेयर कितना होगा देखिए। तो टोटल हिस्सेदारी जो है 3 11 5, मतलब टोटल पैसे को एक ने 3 पार्ट लिए, एक ने 11 पार्ट लिए, एक ने 5 पार्ट लिए। मैं आपको शॉर्ट ट्रिक से बता रहा हूँ टोटल कितने पैसों के हिस्से करे हैं। 5 प्लस 3 8, 11 प्लस 8 यानी कि 19 पार्ट करे हैं। कितने पार्ट करे हैं?
Nineteen.
19 पार्ट। बोलिए सोनू।
Hmm.
तो 19 पार्ट में ए के पास कितने पार्ट जा रहा है उस टोटल पैसे का? 3 पार्ट। ये सुनो, मतलब जो ए का शेयर है वो है 3 आउट ऑफ 19। बोलिए सोनू।
Yes.
जो बी का शेयर है वो है 11 out of 19 और जो सी का शेयर है वो कितना है?
Eleven out of nineteen.
5।
Five out of nineteen.
अब निकाल लीजिए आपको किसका शेयर बोला गया है। आपको बोला गया है कि बी का शेयर बोला गया है। किसका शेयर बोला गया है?
B.
B का शेयर। तो टोटल अमाउंट कितना है? 9861, 9861।
One.
हम लोग बी का शेयर निकाल रहे हैं कि बी को कितने पैसे मिले। तो बी को मिले हैं कितने पार्ट मिला है? 11 पार्ट। कितना पार्ट मिला है? 11 Part.
Eleven.
देख लीजिए शेयर रेशियो जो दिया है 3 रेशियो 11 रेशियो 5, तो बी के पास 11 पार्ट की, तो 9861 का 11 पार्ट, मगर आउट ऑफ कितने? 19।
Nineteen.
Clear हुआ भाई? 11 बाई 19 पार्ट किसका? टोटल अमाउंट का। ये सुनो, अगर ए को बोलते तो मैं 3 बाई 19 से मल्टीप्लाई करता, अगर सी को बोलते तो मैं 5 बाई 19 से मल्टीप्लाई करता। ये सुनो, बट बी का जो शेयर है वो क्या है? 11 बाई 19।
Nineteen.
ये सुनो, मतलब 19 में से 11 की हिस्सेदारी है, तो आंसर आ जाएगा 9861 मल्टीप्लाई बाई 11 डिवाइड बाई कितना? 19। 19 से काटता हूं मैं, चलिए डिवाइड कर दो भाई 19 से 9861 को। 9861 डिवाइड बाई 19, 19 फाइव ज़ा 95, यहाँ पे आ गया 3, यहाँ पे आ गया 6, 19, Wait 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 वेट, 19 वन जा 19, बिल्कुल सही है, 19 वन जा 19,
One जा. One जा. Sixteen nine seven.
7, Okay, और यहाँ पे कितना आ जाएगा?
Two one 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 one.
1, Okay, 171, तो 9 टाइम्स आ गया, 9 टाइम्स 171, तो आंसर 519 आया है ये कट कुट के, है ना।
Into eleven.
तो कितने बार आया? 519 इंटू 11, सो 519 इंटू 11 करिए, 519 इंटू 11, सो पहले भी 519 और दूसरे बार भी 519, 5, ओके,
Five thousand seven hundred nine.
बिल्कुल सही, 5709।
Nine.
चलिए चेक करिए answer, 5709 is the correct option. देख लीजिए इसमें से, यस बी ऑप्शन है 5007। तो वैसे बहुत बड़ा रूल हो सकता था, मैंने आपको सिंपल तरीका बता दिया करने का। ओके, चलिए सैंपल पेपर नंबर 16 पे आते हैं।
चलिए सैंपल पेपर नंबर 16 पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 50 पहला डाउट है इनका। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि if 56 square is subtracted from a square of a number, answer so obtain is 485, what is the number. ओहो, क्या सिंपल क्वेश्चन है। कह रहा है कि 46 स्क्वायर को एक नंबर के स्क्वायर से माइनस करते हैं तो आंसर जो आता है वो आता है 485, 485। तो वो नंबर क्या है? वो नंबर हमको x चाहिए है। क्या चाहिए है? x। चलिए तो देखिए 46 स्क्वायर यहाँ पे रखिए और यहाँ पे रख दीजिए, इसको ले आइए इस तरफ, तो ये हो गया कितना 485, और यहाँ पर आ जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर, इधर चला गया तो क्या बन जाएगा प्लस एक्स स्क्वायर। अब आपको या तो 46 स्क्वायर आपको पता होना चाहिए कि 46 का स्क्वायर क्या होता है, तो सो सिंपल 46 इंटू 46 कर लीजिए। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, कैरी आ गई थ्री, सिक्स फोर जा twenty four plus three twenty seven, now four six जा ट्वेंटी सिक्स, कैरी आ गई टू, फोर फोर जा सिक्सटीन प्लस टू कितना हो गया eighteen, eight one. Clear? Now here it is six, seven plus six, seven plus six how much thirteen, one carry आ गई, eight plus two ten plus one eleven, and here two one three six my dear, it is two one three six, two one three six minus four eighty five equal to x square.
six
So two one three six में से हम फोर एट्टी फाइव माइनस करते हैं, फोर एट फाइव, छः में से पाँच गए एक, तेरह में से आठ गए बन गए पाँच। ओके, थर्टीन माइनस एट इतना बन गया फाइव, ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा, ये बन जाएगा टेन, कितना बन जाएगा ten minus four equal to six, ये कैंसिल हो गया, और ये वन सिक्स फाइव वन कितना बन गया ये, so under root one six five one.
ten ten minus four six one one और उसका under root
Option में क्या दे रखा भाई, one six five one, one six five one option में, ठीक है। चलिए देखते हैं वन सिक्स फाइव वन, तो यहाँ पे आ गया one six five one equal to x square.
फिफ्टी वन होगा शायद।
So I can make here, look here, x equal to under root of one six five one, one six five one, ठीक है ना। चलो देखो ध्यान से, 51 तो मुझे नहीं लग रहा है, देखते हैं क्या हो जाएगा, देख लेते हैं। एनीवे 1651 क्या हो जाएगा, कैसे करना था देखिए मैंने आपको बताया था कि जो रूट आएगा 1600 1700 कि यहाँ पे बीच में कहीं 1651 आएगा। 1600 को जो रूट होता है स्क्वायर किसका होता है, 40 का स्क्वायर होता है, ठीक ना। और 1600 के बाद ये 17, ये 40 का स्क्वायर, और 40 के बाद अगला जो स्क्वायर होता है वो क्या होता है, 50 का स्क्वायर होता है, और 50 का स्क्वायर कितना होता है 2500। तो यहाँ 1600 के बाद 2500 अगला स्क्वायर मिल रहा, कंप्लीट स्क्वायर आपको। बोलिए ऐसा नो। तो क्लियर दिख रही है कि ये 40 के स्क्वायर के एकदम पास में है। तो 40 के बाद देखिए 41 है क्या ऑप्शन में, 49 है।
फोर्टी नाइन
ओके, तो 49 इंटू फोर्टी नाइन में करके भी देख लेता हूँ कि शायद मिल जाए।
चलिए नाइन नाइन जा एट्टी वन है ना, forty nine into forty nine, तो नाइन नाइन जा एट्टी वन, वन आ गई कैरी यहाँ पे, एट आ गया, नाइन फोर जा thirty six, thirty six plus eight, thirty six plus eight, आठ छः चौदह चार और तीन एक चार, फोर फोर नौ, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, क्लियर हो गया, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, सिक्स आ गया, थ्री कैरी, फोर फोर जा sixteen plus three nineteen, one nine, तो वन छः और चार दस, चार और नौ तेरह और एक चौदह, फोर और एक एक दो, टू फोर जीरो वन।
सही है।
हाँ
हाँ।
कुछ गड़बड़ हो रहा क्या यहाँ पे, कुछ गड़बड़ हो रहा है। वन सिक्स फोर वन का अंडर रूट कैलकुलेटर में देखता हूँ, under root one six four one, under root of one six four one equal to,
अरे पहले अंडर, बाद में अंडर रूट लगा।
okay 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 okay, one six four one under root, ये फोर्टी पॉइंट समथिंग आ रहा, मतलब हम लोगों ने कहीं मिस्टेक करी है क्वेश्चन को सॉल्व करने में, पहले कहीं मिस्टेक कर दी है। फोर्टी सिक्स का स्क्वायर मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कि forty six into forty six कितना होता है, मल्टीप्लाई तो नहीं करी अपनी गलती। Forty six square two one one six और हमने क्या लिखा है टू वन थ्री सिक्स और टू वन वन सिक्स आना था। यस यही गलती हो गई है। Two one one six minus four eighty five, two one one six minus four eighty five, two one one six minus four eighty five करते हैं, two one one six minus four eighty five equals to one six three one, one six three one equal to one six three one.
fifty
Now square इसका बनेगा वन सिक्स थ्री वन का अंडर रूट, और वन सिक्स थ्री वन का स्क्वायर रूट मैं चेक करता हूँ कितना होता है। क्लियर कर दिया इसको मैंने, one six three one का स्क्वायर रूट,
forty nine फोर्टी नाइन अरे
एक मिनट क्लियर नहीं हुआ था, one six three one square root नहीं फोर्टी वन नहीं होगा, square root equal to forty point something. यार ये क्या हो रहा है, पहले भी वन सिक्स थ्री वन आया था क्या, one six three one, so answer forty one के आसपास है क्या, इसमें ऑप्शन है?
नहीं है, कोई नहीं है, फोर्टी नाइन ही है।
चलिए देखते हैं इसका क्या हो सकता है। ओ देखिए इस क्वेश्चन में मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। इसमें कह रहा है if 46 square is subtracted from the number, हमने 46 से उसको नंबर को माइनस कर लिया, ये गलती हो गई है। क्वेश्चन का हमने वही बदल दिया। कह रहा है अगर किसी नंबर के स्क्वायर में से 46 स्क्वायर माइनस कर दिया जाए, तो आंसर 485 आता। ओ हो हो हो, ये हो गया भाई साहब, हमने 46 स्क्वायर से माइनस कर दिया, बट क्वेश्चन क्या कह रहा है, if 46 square is subtracted from the square of the number, मतलब स्क्वायर ऑफ द नंबर से 46 का स्क्वायर माइनस होना है, देख रहे हैं आप, इसलिए गलती हो गई। So x square equal to हो जाएगा 485 प्लस 46 का स्क्वायर, अब ठीक हो जाएगा। तो 485 प्लस 46 का स्क्वायर देखा अपन ने कितना आया, 46 का स्क्वायर, 46 into forty six equal to two one one six. तो यहाँ पे 2116 है, 2116, और 2116 में आप 485 जोड़ लीजिए तो 6 और 5 11 हो गया है, ओके। एक आ गई कैरी, 8 और 1 9 1 10, 0 आ गई, और 2 और 4 1 6 कितना हो गया 7, और यहाँ पे आ जाए कितना,
पाँच पाँच
हम्म, two one one six plus four eighty five, six plus five eleven, eight plus one plus nine plus zero ten and one four plus one five six, two six zero one, two six zero one x square.
zero one six two two six one zero one
Now under root of x equal to under root of two six zero one, तो 2601 का हमको अंडर रूट देखना है, okay.
fifty one fifty one
So 2601 square root ये लिखा हुआ है, करेक्ट आ गया 51, तो इसका करेक्ट आंसर कितना होगा 51।
one
ठीक है, आ गया समझ में। अब आप कहोगे सर हम कैसे पहचानेंगे, तो देखिए बहुत सरल है, आपको देखना है 2500 जो होता है वो किसका स्क्वायर होता है, 50 का, ओके।
fifty
और इसके बाद इसके बाद सीधे 60 का स्क्वायर होता है कितना होता है, 3600, 3600। अब आपके बाद 2500 के बाद कितना दे रखा है इसमें जो स्क्वायर आपने मांगा है वो है 2601, 2601। तो एक यूनिट प्लेस में कब आता है, एक यूनिट प्लेस में तभी आता है जब या तो 1 का 1 से मल्टीप्लाई हो या 9 का 9 से, यस और नो।
fifty one का fifty one
तो 50 के पास दो ही चीज बन रहे हैं, या तो 51 इंटू 51 या 59 इंटू 59। अब अगर 59 आप जाएँगे तो 60 के पास पहुँच जाएँगे, मतलब ये तो हो नहीं सकता है, ये तो बहुत दूर है। तो करेक्ट आंसर यही आएगा, आंसर क्या होगा 51, 51।
nine one one
क्लियर हो गया? तो इससे आप एक अप्रोक्सीमेशन अंदाजा लगा सकते हैं। डन, क्लियर है ना एकदम? चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। चलिए अगला देखते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन पाई चार्ट का क्वेश्चन नंबर 42 क्या कह रहा है, from the given pie chart calculate what percent student teaches English subject. कह रहा है कि बताइए कितने परसेंट जो स्टूडेंट हैं, what percent student teaches English subject, percent of student teachers, कितने बच्चों को पढ़ाया जा रहा है इंग्लिश का सब्जेक्ट। अब पाई चार्ट में क्या सीन दे रखा है, देखिए ये पाई चार्ट पूरा का पूरा मैं आपके सामने बनाता हूँ, तो मैं इसको इंक्ड शेप ले लेता हूँ।
English थोड़ा बड़ा।
चलिए तो ये अपने पास भाई साहब सर्कल आ चुका है। अब इसके बाद क्या है, यहाँ से इस कुछ ऐसा मिला दिया गया है। 160 डिग्री जो है वो भाई साहब मैथ है। 160 डिग्री का मैथ दे रखा है इन लोगों ने तो मतलब 180 से थोड़ा सा कम। ये 180 ऐसा होता है तो 180 से थोड़ा सा कम। ये सेंटर है। यस 160 डिग्री हाँ ठीक है, उसको बने दे।
इसमें तो सीधे फ्लैट।
160 डिग्री का मैथ है 72 डिग्री का इंग्लिश है। 72 डिग्री का क्या है?
इंग्लिश।
इंग्लिश, ये मैथ है। 172 80 डिग्री की हिंदी है। लो भाई साहब, हिंदी ज़्यादा दिख रही है। 80 डिग्री की हिंदी है और 48 डिग्री का साइंस है। 48 डिग्री का साइंस है, डिग्री है।
साइंस।
48 डिग्री का साइंस साइंस है, ये हिंदी है। ठीक है, कह रहा है कि
एस क्यों लगा दिया?
एस फॉर साइंस, ठीक है। अब कह रहा है कि from the given pie chart calculate what percent of student teaches English subject. इस पाई चार्ट से बताइए कि कितने परसेंट स्टूडेंट जो हैं वो इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़े जा रहे हैं। देखो भाई साहब 80 डिग्रीज है एंगल आपके पास और आपको परसेंट में निकालना है। बोलिए यस और नो। तो 80 डिग्रीज है और आपको परसेंट में निकालना है, तो 80 डिग्री का एंगल आपका जो है वो इसके पास है। तो 80 डिग्री का शेयर देखिए कितना है, तो टोटल कितना होता है 360। बोलो यस और नो।
हम्म।
तो सबसे पहले शेयर निकालो, रेशियो निकालो। तो 80 डिग्री हिंदी का पूछा है, किसका पूछा है? इंग्लिश का पूछा है। किसका पूछा है? इंग्लिश का।
इंग्लिश।
तो देखिए 72 डिग्री इंग्लिश के पास में है। 72 डिग्री किसके पास में है?
इंग्लिश।
आउट ऑफ कितने डिग्री? 360। आउट ऑफ कितने डिग्री?
Three sixty.
360। Clear है? ये तो सबसे पहले रेशियो निकलेगा। क्या निकलेगा?
Ratio.
Ratio. तो चलिए रेशियो निकालते हैं। आ, तो थर्ट वैसे दिख रहा है बेटा थर्टी सिक्स वन जा thirty six and thirty two seven जा thirty two, thirty six to जा सेवेंटी टू। ये सुनो, तो सीधे सीधे टेन बन गया कि नहीं बन पाया नीचे?
बन गया।
समझ में आया कि नहीं आया?
हम्म।
तो <clears throat> तो क्योंकि जीरो है तो ये टेन बनेगा, मतलब कितना आ गया? Two upon ten, two upon ten. और टू वन जा टू एंड टू फाइव जा टेन, मतलब जो रेशियो बना वो कितना बन गया? One upon Five.
five.
आपने बचपन में पढ़ा होगा कि रेशियो को अगर परसेंटेज में बदलना हो तो सौ का क्या कर देते हैं?
मल्टी।
मल्टीप्लाई और परसेंटेज में बदल आता है। ये सौ नो। तो पाँच से मल्टीप्लाई किया सौ का, कितना आ गया? बीस परसेंट। तो करेक्ट आंसर है इसका ट्वेंटी परसेंट है। कितना है भाई साहब? ट्वेंटी परसेंट है।
ट्वेंटी।
आई बात समझ में कि नहीं आया? क्लियर हो गया ना?
हम्म।
यस। तो इस तरीके से ट्वेंटी परसेंट आपने निकाल लिया, इसका आंसर है ट्वेंटी परसेंट।
चलिए बच्चों, आज का लास्ट क्वेश्चन है क्योंकि सारे डाउट क्लियर होने वाले हैं यहाँ पे। फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन हम करने वाले हैं। देखिए क्या कह रहा था, average age of a woman and her daughter is 25। तो भैया दो लोग दो हैं यहाँ पे, तो वुमेन की मैं एज मान लेता हूँ एक्स और उसके जो डॉटर की एज है वो कितनी मान लेता हूँ वाई, ठीक है ना।
वाई
The average age of a woman and her daughter is 25 year, तो दोनों की एवरेज मतलब x plus Y upon two equal to कितना 25, तो x plus Y equals to twenty five to ज़ा फिफ्टी।
फाइव
देखिए क्वेश्चन मैं पढ़ देता हूँ, मैं पढ़ना भूल गया था। The average age of a woman and her daughter is 25 year, the ratio of their age is seven ratio three, दोनों की एज का रेशियो सेवन रेशियो थ्री है। What will be the ratio of their age after nine year. भाई बिल्कुल पिछले जैसा क्वेश्चन एक हमने किया था जो छह साल बाद वाला रेशियो बेटे बाप का, वैसे ही है।
हाँ।
तो अब अगला सीन क्या दे रखा है कि दोनों की एज का जो रेशियो है वो कितना दे रखा है इन लोगों ने, इन लोग का रेशियो दे रखा है टू रेशियो थ्री, कितना देखा है टू रेशियो थ्री, ठीक है ना।
अब नाइन इयर्स के बाद है।
Yes sorry seven seven ratio three है, बिल्कुल सही बात है, नहीं तो फिर मम्मी छोटी हो जाती है ना, बेटी बड़ी हो जाती।
Seven ratio three. Hmm.
सेवन रेशो थ्री मतलब मैं इसको मान लिया सेवन के और इसको मैंने मान लिया कितना थ्री के, और दोनों की एज का सम देखिए फिफ्टी है, तो एक्स की जगह सेवन के और वाई की जगह थ्री के equals to fifty.
Three K
Seven K plus three K कितना हो गया बच्चों, कितना हो गया, कितना हो गया टेन के equal to fifty.
ten K fifty fifty upon
So K equals to ten five जा फिफ्टी, टेन यानी कि फाइव। बोलिए ठीक है, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
हाँ, के की वैल्यू फाइव आ गई। अब निकाल लीजिए दोनों की एज, दोनों की as seven into five यानी कि thirty five and three into five equal to fifteen.
Seven into five equals to thirty five.
मतलब मम्मी की एज पैंतीस साल है और बेटी की एज कितने साल है, पंद्रह साल है।
पंद्रह।
आपको निकालना है दोनों की एज का रेशियो आफ्टर नाइन ईयर, तो आपको दोनों की एज का ratio after nine, X plus nine upon Y plus nine.
ऐड कर देंगे nine.
X कितना आया thirty five plus nine, X की वैल्यू देखिए ऊपर कितनी निकली thirty five, thirty plus five plus nine and divide by कितना हो जाएगा fifteen plus nine, thirty five plus nine कितना हो गया देखिए फोर्टी फोर हो गया, और नीचे फिफ्टीन प्लस नाइन कितना हो गया ट्वेंटी फोर हो गया। क्लियर हो गया? तो फोर्टी फोर अपॉइंट ट्वेंटी फोर काटा कुटी करते हैं, ये ट्वेंटी टू बार जाएगा और ये कितने बार जाएगा, ये ट्वेल्व बार जाएगा।
हम्म।
ओके, फिर कितने बार जाएगा, ये इलेवन बार जाएगा और ये कितने बार जाएगा, सिक्स बार जाएगा। चेक करिए ऑप्शन में इलेवन बाई सिक्स है क्या ratio, simple ratio is eleven by six, correct option is D, बिल्कुल सही। ओके सारे डन।
हम्म।
सो गाइस बड़ी खुशी की बात है कि हम लोगों ने पूरे के पूरे ट्वेंटी सैंपल पेपर कर लिए यहाँ पर अरिहंत की बुक के, और अरिहंत की बुक में युवराज ने सारे के सारे सारे के सारे डाउट सॉल्व कर लिए हैं। क्या युवराज हम सही बोल रहे हैं इस बात को?
हम्म।
पूरे के पूरे डाउट हो चुके हैं, शुरू में कुछ डाउट थे और ये डाउट हो चुके हैं। तो गाइज कल फिर अब हम इस पूरे के पूरे डाउट्स को कॉपी में सॉल्व करके आपको दिखाएंगे, कॉपी में सॉल्व करेंगे, जिससे कि हमारे सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाएं। एनी प्रॉब्लम?
नो।
सो ठीक है गाइज, इस बड़े वीडियो के बाद जो करीब एक घंटे का है, डेढ़ घंटे का है, हम आज आपसे विदा लेते हैं। थैंक यू सो मच। जुड़े रहिए और बहुत ही ईमानदारी के साथ मेहनत करते रहिए। धन्यवाद।